नमस्कार दोस्तों, मैं आशीष पाठक PARIKSHAPLUS की टीम की ओर से आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। जैसा आप लोगों को पता है कि हमारी टीम द्वारा TARGET 90 चलाया जा रहा है, जिसमें 25 दिन का REVISION COURSE है BEO के लिए। इसकी पूरी जानकारी आपको आलोक सर द्वारा मैथ के लेक्चर में दे दी गई होगी कि हमें 25 दिन में क्या-क्या पढ़ना है और क्या छोड़ना है, कहाँ से हमें ज़्यादा नंबर उठा सकते हैं और किस पार्ट को एकदम अब पढ़ना ही नहीं है, जो आप पढ़ चुके हैं बस उसी को रिवाइज़ करना है, कोई नया सब्जेक्ट कोई नया टॉपिक नहीं पढ़ना है। तो इसमें जो है मेन जो फोकस होता है जैसे BEO में, वो मैथ्स और REASONING है आपका। इसमें क्या है कि 20 क्वेश्चन तो ये आएगा मिनिमम के हैं। अगर पिछला इसका प्रीवियस ईयर देखा जाए पेपर जो आपका एसडीआई के नाम से होता था, उस पेपर में इसका वेटेज ज़्यादा था, क्योंकि उसमें 150 क्वेश्चन थे तो उसमें अप्रॉक्स 40 से 45 मतलब 50 क्वेश्चन आए थे पूरे। तो उस वेटेज के हिसाब से देखा जाए तो हो सकता है कि 120 में उस परसेंटेज के हिसाब से 30 से 35 क्वेश्चन हो जाए। तो मैथ और REASONING का एक अच्छा रोल है इसमें, और कहीं ना कहीं आपको 100% मार्क्स दिलाने वाला सब्जेक्ट है। अगर आपको इसके सभी चीज़ें आ गई समझ में, हर एक टॉपिक पता चल गया कि कहाँ से इसके क्वेश्चन आयोग उठाता है, चाहे कोई भी पेपर हो, चाहे UPPCS हो, चाहे आर ओ आर ओ हो, ये किस पार्ट से मैथ से चाहे REASONING के किसको ज़्यादा फोकस करके क्वेश्चन उठाता है, तो आप बस वही टॉपिक कंप्लीट कर लें लास्ट के मोमेंट में, और कंप्लीट करने के बाद उस पर प्रैक्टिस कर लें, तो वो आपको पूरा का पूरा श्योर 100% मार्क्स उस पर मिल जाएगा। तो आपको पूरा डिटेल इसके जानकारी दे दिया गया होगा कि 25 दिन की क्लासेस कैसे कैसे चलेंगी। इसमें आपको जी एस ओ एस की भी क्लासेस जो होगी वो मिलेंगी, जिसमें आपको सिर्फ वो सब्जेक्ट बताया जाएगा कि आपको लास्ट मोमेंट में ये यहाँ से टॉपिक पढ़ लें, जैसे हिस्ट्री हुआ मॉडर्न, उसमें बता दिया जाएगा आप लड़ाइयों की संधियाँ पढ़ लें, ठीक, हर ईयर में जितने मूवमेंट हुए हैं नेशनल वो पढ़ लें, तो आपको उससे फ़ायदा मिल जाएगा कि आप जो पढ़े हैं कम से कम रिवाइज हो जाएगा। तो वहाँ पे लास्ट समय में मूवमेंट में जब आप एग्ज़ाम देते रहेंगे तो ये नहीं होगा कि मैंने रिवीजन नहीं किया, रिवीजन करता तो शायद ये क्वेश्चन गलत नहीं होता, ये सब मुझे याद होता। तो ये सब चीज़ें आपको रिवाइज़ करा दी जाएंगी हमारे कोर्स के द्वारा। तो देर ना करते हुए, वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो, सीधे मुद्दे पे आते हैं कि हम लोग REASONING में, मैं REASONING आप लोगों को पढ़ाऊँगा, इसमें क्या-क्या पढ़ना है और किस टॉपिक को ज़्यादा फोकस करके पढ़ना है, क्योंकि इसमें आपको मिनिमम के 10 क्वेश्चन मिलेंगे। अगर मैक्सिमम क्वेश्चन बढ़ता है तो हो सकता है कि 15 से 20 क्वेश्चन मिल जाए। तो अभी हम मिनिमम का भी 10 माने तो बहुत वेटेज है और आपका फुल के फुल मार्क्स इसमें दिला देगा। तो चलिए REASONING में आपको पढ़ना क्या है उस पर हम बात कर लें कि कौन से टॉपिक को ज़्यादा हमें फोकस करना है REASONING में। ठीक, तो REASONING में बेसिकली जहाँ से मेन क्वेश्चन उठाया जाता है आपसे CODING DECODING से उठाया जाता है, जिसमें कम से कम आपसे कितने क्वेश्चन पूछेगा, दो से तीन क्वेश्चन, ठीक है। CODING DECODING सबसे वेटेज वाला इसमें क्वेश्चन होता है। उसके बाद से आपको किस में काम करना है, डिस्टेंस डायरेक्शन पे काम करना है, ठीक है। डिस्टेंस डायरेक्शन में ये भी दो से क्वेश्चन, ब्लड रिलेशन इसके भी दो क्वेश्चन। उसके बाद से आपका ब्लड रिलेशन के बाद आपका रैंकिंग ऑर्डरिंग से कभी-कभी आपका पूछ लेगा, एक दो क्वेश्चन इससे पूछ लेगा, ठीक। तो मेनली आपको जो है coding decoding, distance direction, blood relation और उसके बाद से लास्ट में आपको आ जाएगा सीरीज। तो इस सीरीज से दो क्वेश्चन तो रहेगा, ठीक। एक मिसिंग नंबर आ जाएगा, मिसिंग नंबर, तो सीरीज में आपका दोनों आसानी रहेगा। मिसिंग नंबर देखो टफ भी हो सकता है और आसान भी हो सकता है, उस समय डिपेंड करता है कि आपके दिमाग में वो क्लिक कर रहा है कि नहीं क्लिक कर रहा है। तो मेनली जो फोकस होना है आपको BEO के लिए जिस चैप्टर पे, वो है CODING DECODING, डिस्टेंस डायरेक्शन के चैप्टर, ब्लड रिलेशन और आपका रैंक और ऑर्डर, और साथ ही साथ इसमें सिलॉक्स के एक दो क्वेश्चन अगर आएगा तो आएगा इधर उधर, बाकी और कुछ नहीं, ज़्यादा चैप्टर इसमें नहीं पढ़ना है। वैसे देखा जाए तो REASONING में बहुत सारे चैप्टर हैं, पढ़ने बैठ जाओगे जल्दी खत्म नहीं होगा। ऐसा नहीं कि पजल पढ़ने लगे, हर चीज़ पढ़ने लगे, उन सबका कोई मतलब नहीं है। मेनली ये मतलब है कि जिससे क्वेश्चन आ रहा है, जिससे आयोग हमेशा फोकस कर रहा है, उसको एटलीस्ट उससे गलती ना करें, ठीक है। तो चलिए देर ना करते हुए बढ़ते हैं। आज मैं पढ़ाऊँगा आप लोगों की इस क्लास में CODING DECODING. CODING DECODING का मैं वो क्वेश्चन लेके आया हूँ जो कहीं ना कहीं आपके यूपीएससी, यूपीपीसीएस में पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर। उन्हीं क्वेश्चनों को हम सॉल्व करेंगे कि कैसे क्वेश्चन आयोग पूछता है। तो बढ़ते हैं अपने सेशन की ओर। क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा। चलिए पहले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा CODING DECODING का पहला क्वेश्चन है, ये यूपीएससी 2019 में आया हुआ क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में देखिए बोला, यदि बी से आगे मतलब बी को लेकर अंग्रेजी वर्णमाला का प्रत्येक एकांतर अक्षर छोटे अक्षर मतलब लोअर केस में लिखा जाए तो शेष अक्षरों को बड़े अक्षरों में लिखा जाए तो वर्ष के उत्तरार्ध के प्रथम मास को कैसे लिखा जाएगा। उत्तरार्ध मतलब यहाँ ये है कि आपका जो हाफ होता है, हाफ के बाद छः महीने के बाद जो पहला वर्ष मंथ आएगा वो महीना कैसे लिखा जाएगा। तो इसमें बोला बी को लेके आपको क्या करना है, लोअर केस में लिखना है। तो बी को लोअर केस में लिखना है, जैसे बी लोअर केस में होगा, सी अपर केस में होगा, फिर डी लोअर केस में होगा, ऐसे आपको लिखना है। तो बी लोअर केस में हो गया, सी अपर हो गया, फिर डी लोअर केस, फिर ई, फिर उसके बाद एफ, फिर जी, फिर एच, फिर आई, फिर जे, फिर के अपर केस में, ऐसे ही आप बढ़ते जाना है, एल, फिर एम, फिर एन, फिर ओ, फिर पी, फिर उसके बाद आपका Q, R, S, T, U आपका क्या होगा अपर केस, फिर वी, फिर डब्लू, फिर एक्स, फिर आपका वाई अपर केस में हो जाएगा, फिर स्मॉल केस में जेड हो जाएगा। अब इसमें पूछ रहा है कि जब जुलाई आएगा, जे यू एल वाई जुलाई, इसको इस वाले कोड भाषा में कैसे लिखा जाएगा। तो जे को क्या लिखा जाएगा, जे किस में है, स्मॉल में है, ठीक है। यू किस में है आपका, अपर केस में है, अपर केस हो जाएगा। एल किस में है, लोअर केस में है, और वाई किस में है आपका, अपर केस में है, तो ये हो जाएगा। तो ऐसा कौन सा ऑप्शन दिख रहा है, एल वाई, देखिए जे यू एल वाई आपका ऑप्शन कौन सा दिख रहा है, सी दिख रहा है, तो ऑप्शन आपका सी आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या बोल रहा है कि मुंबई है उसको कोड किया गया है, ठीक है, मुंबई को कोड किया गया है L S J X V C में। उसके बाद से पूछ रहा है कि दिल्ली का कोड क्या होगा। सिंपल सा ऐसे ही CODING DECODING आता है आपको। CODING DECODING में आपको एक चीज़ याद रखना है कि सबसे पहली बात कि आपको जितने भी अल्फ़ाबेट्स में नंबर हैं उनके नंबरों की पोजीशन वैल्यू आपको हमेशा मुंहजबानी रटी होनी चाहिए। अगर नहीं रटी है तो आप एग्ज़ाम में जाइए और एग्ज़ाम शुरू होने से पहले जो आपको पेपर मिलता है उस पर पूरी पूरी A B C D A से लेके जेड तक लिख लें, उसकी नंबरिंग कर लें। उससे क्या होता है कि CODING DECODING के क्वेश्चन करने में काफ़ी आसानी होती है। उससे पता चल जाता है कि इसकी प्लेस वैल्यू ये है तो इसका अंतर कितने का होगा कितने का नहीं होगा। जैसे बोल रहा है Mumbai M U M B A I, उसके बाद से इसको कोड किया गया है L S J X V C में। तो अब इसका वैल्यू अगर आपको याद है तो पता चल जाएगा एम कितने पे होता है, तेरह पे, यू इक्कीस पे, एम तेरह, बी कितने पे होता है आपका दो एक नौ, ठीक। ऐसे ही बारह उन्नीस दस, एक्स कितने पे होता है चौबीस बाईस, और सी कितने पे होता है थ्री पे। अब यहां से देखें तो ये कितने का अंतर दिखा रहा है इसमें, तेरह से बारह आए तो माइनस एक, यू से उन्नीस पे आए मतलब इक्कीस से उन्नीस पे आए तो कितने का अंतर हो गया माइनस दो, इससे कितने का अंतर हो गया माइनस तीन, इससे कितने का अंतर हो गया माइनस चार, ऐसे ही होता जा रहा है माइनस पाँच। बस आपको पकड़ में आ गया, एक बार आपको सिर्फ पकड़ में आ जाए कि क्या सीरीज चल रही है CODING DECODING में, तो पूरा सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, बात पता ही चल जाएगा। जैसे यहाँ पे आपको दिल्ली का पूछ रहा है कि दिल्ली का कोड क्या होगा, दिल्ली का कोड क्या होगा? तो डी का क्या होगा? डी कितने पे आता है? चार पे। प्लेस वैल्यू लिख लो, ये पाँच पे, ये बारह पे, ये आठ पे और ये नौ पे। यहाँ से कितना कम करेंगे? एक कम करेंगे तो कितने, किस पे आएंगे? सी पे। नौ पे कितना कम करेंगे? एक यहाँ से कम हुआ, दो यहाँ से, तीन यहाँ से, चार यहाँ से, तो पाँच यहाँ से कम होगा। तो लास्ट लेटर क्या होना चाहिए? नौ में से एक कम हुआ, दो कम हुआ, तीन कम हुआ, चार कम हुआ, यहाँ से पाँच कम होगा तो नौ में से पाँच जाएगा तो चार आएगा। चार पे क्या आता है? डी। तो देख लो कौन सा है लास्ट में, डी कहाँ है? एक ही ऑप्शन में दिख रहा है तुम्हें, फर्स्ट पे सी है, लास्ट में डी है, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। तो बस यही आपका टाइम मैनेजमेंट है कि टाइम कैसे बचाना है क्वेश्चन को, ये नहीं कि पूरा सब में देख लो। जब ऑप्शन आपको ऐसा लगे कि दोनों में दो ऑप्शन सेम जैसे मैच कर रहे हैं, पहला लेटर और लास्ट लेटर सेम मिल रहा है, तो आपको एक दो लेटर तक और जाने की ज़रूरत पड़ेगी, वैसा नहीं ज़रूरत पड़ेगी। मैक्सिमम जो यूपीपीसीएस के क्वेश्चन होते हैं उनमें ऐसा ऑप्शन सेट किया जाता है कि आपको एक ही ऑप्शन ऐसा लगेगा उसमें उसी जैसा होगा जैसा आप कोड कर रहे हैं, तो तुरंत जल्दी ही मिल जाता है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा चौबीस नंबर क्वेश्चन है, इसमें भी CODING DECODING से है। इसमें पूछ रहा है आपका कि रोमन है, इसको कोड किया गया है एक दो तीन चार पाँच से। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है और ये आपके यूपीएससी में आया हुआ है। कब आया हुआ है? दो हज़ार अठारह में। दिनेश का कोड है six seven five eight four nine और पूछ रहा है हमाम, हमाम का कोड क्या होगा? तो आपको पता है रोमन कैसे कोड किया गया, एक दो तीन चार पाँच से। उसके बाद से दिनेश, इसका कोड क्या किया गया है आपको six seven five eight four nine. पूछ रहा है हमाम का कोड क्या होगा, H A M A M. अब इस, इस टाइप के कोड में क्या करना है, जो आपको ऊपर दिया है उसी से ये कहीं ना कहीं लेटर बना होगा। H A M A M में जितने भी लेटर यूज हुए हैं वो कहीं ना कहीं इन्हीं दोनों से बने होंगे। तो बस आपको यूज क्या करना है कि इनमें जो भी लेटर यूज हुआ उनका कोड देख लेते हैं। जैसे एम एच, एच यहाँ यूज हुआ है तो पहले एच आया, तो एच का क्या कोड होगा, नाइन, तो नाइन हो जाएगा। पर सबसे पहले लास्ट में एम है तो एम का कोड क्या होगा, थ्री, तो लास्ट के थ्री आएगा तो पहला वाला नाइन होगा, लास्ट में थ्री होगा। देखो कैसे कितने ऑप्शन मिल रहे हैं, यहाँ से ये ऑप्शन नहीं होगा, ये ऑप्शन नहीं होगा, ऑप्शन ए और बी में कोई होगा। चलो देख लेते हैं। ए का कोड क्या होगा, यहां से देखो ए का कोड फोर होगा, तो नाइन फोर से जो शुरू होगा <coughs> ए का code one two three one two three four five, R O M, यहाँ रोमन है, ओ है, ठीक है, रोमन है ये, R A M O N है। तो ए का कोड यहाँ से दो आएगा, सॉरी ये दो होगा, ठीक है, ए का कोड क्या होगा, टू होगा। देखो R A M O N है रेमोन, तो दो होगा इसका कोड, तो नाइन टू लास्ट में थ्री होना चाहिए, तो दो मिलना है अभी भी। अगला देख लेते हैं, एम का कोड क्या होगा फिर से, एम फिर थ्री पे होगा, तो नाइन टू थ्री वाला, तो नाइन टू थ्री किसमें है, बी में है, तो ऑप्शन बी हमारा सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा सेम CODING DECODING से, ये भी आपका यूपीएससी 2017 में आया हुआ क्वेश्चन है। सिंपल सा क्वेश्चन है, बोल रहा है किसी निश्चित कोड में 256 को लाल रंग चाक है, 589 को हरा रंग फूल है, 254 को अर्थ जो है वो सफ़ेद रंग चाक है। उस कोड में सफ़ेद का कोड क्या होगा, बस आप लिख लीजिए, इसमें देख लीजिए कि कॉमन क्या है। चलिए मैं इसी में बता दे रहा हूँ। देखिए टू है, फाइव है और सिक्स है, और यहाँ पे जो दूसरा आपका है फाइव एट नाइन, इसमें दोनों में कॉमन क्या है, फाइव कॉमन है, दोनों में कॉमन क्या है, फाइव। इसका मतलब इन दोनों का जो अर्थ है उसमें भी कोई एक चीज कॉमन होगी, जैसे यहाँ लाल रंग चाक या हरा रंग फूल, तो कौन सा चीज इसमें दोनों में कॉमन मिला आपको, कौन सा मिला, रंग मिला। तो जो रंग मिला ये आपका किसका कोड हो जाएगा, रंग का कोड क्या हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। अगला ऐसे ही सेकेंड और थर्ड में देखते हैं क्या कॉमन है, five eight nine two five four, तो इसमें भी फाइव मिला और इसमें भी क्या लिखा है, सफ़ेद रंग चाक, तो इसमें भी क्या मिल रहा है आपसे, टू फाइव फोर है, फाइव एट नाइन है, इसमें फाइव मिल रहा है, तो इसमें भी पता चला रंग सेम है, यहाँ पे भी रंग है, यहाँ पे भी रंग है आपका, तो फाइव तो ऑलरेडी हो चुका है। अब लास्ट वाले में टू फाइव फोर वाले में और टू फाइव सिक्स से देखें तो क्या कॉमन मिल रहा है आपको, दो कॉमन मिल रहा है, तो दो कॉमन मिल रहा है, इसका मतलब यहाँ लाल लाल रंग लाल रंग चाक है और यहाँ पे सफ़ेद रंग चाक है, तो यहाँ पे रंग के अलावा और क्या कॉमन मिला, चाक मिला। ठीक है, तो इसका मतलब दो का कोड क्या हो जाएगा, चाक हो जाएगा। अगला बढ़ते हैं, इसके बाद से यहाँ पे चाक हो गया, इसमें छः बचा, छः का क्या हो जाएगा, लाल हो जाएगा। और इस वाले में आएंगे तो फाइव एट नाइन, ठीक है, फाइव एट नाइन वाले समय मतलब नहीं, हमें पूछा है सफ़ेद, सफ़ेद का कोड क्या होगा, तो इसमें टू और फाइव, दो और पाँच का तो पता ही चल गया, दो का है चाक और पाँच का क्या है, रंग, तो फोर किसका होगा, सफ़ेद का होगा, आसान सा है, फोर कोड किसका होगा, सफ़ेद का होगा, तो आंसर भी होगा, ऑप्शन जो होगा बी आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी सिक्स CODING DECODING का, इसमें बोल रहा है किसी मिलिट्री कोड में सिस्टम को S Y S T E M system को क्या कोड किया जाता है, S Y S M E T, ठीक है, ऐसे कोड कर दिया जाता है। और नियरर को N E A R E R क्या कोड किया जाता है, A E N R E R. ये लिखते ही समय आपको पता चल गया कि इसमें कुछ नहीं हुआ है। जब भी ऐसा कोड आ जाए कि जो भी आपका वर्ड दिया है उसी लेटर से ही उसकी कोडिंग की गई हो, तो समझ लेना उसमें ना कोई प्लेस वैल्यू का यूज हुआ है, ना ही उसमें प्लस माइनस हुआ है उसके प्लेस वैल्यू में। जब जितने लेटर इसमें है सेम वही एस वाई एस यहाँ पे भी सेम है, तो उसी का कहीं ना कहीं रीअरेंजमेंट हुआ है, पोजीशन में सिर्फ चेंज हुआ है। जैसे देख लेते हैं, ये एस यहाँ आ गया, ये वाई हो गया, ये एस यहाँ आ गया, ठीक। उसके बाद ये एम यहाँ आ गया, टी यहाँ आ गया, ई यहाँ आ गया, क्रॉस पोजीशन चेंज हुआ है जितने भी हैं। अगला देख लेते हैं इसी में कि ये वाला एन यहाँ आ गया, ई बीच में आ गया, ए यहाँ आ गया, आर यहाँ चला गया, आर यहाँ चला गया और ई यहाँ आ गया। वैसे ही आपसे पूछ रहा है किसका कोड, फ्रैक्शन का कोड पूछ रहा है, तो fraction F R A C T I O N fraction. अब इसमें है तो देखो क्या होगा, एक इसमें कितने लेटर थे, तीन तीन छः थे, इसमें कितने एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ है, तो चार चार में स्प्लिट करेंगे तो एक दो तीन चार सी तक स्प्लिट करेंगे तो सी पहले आएगा सबसे फर्स्ट में, एफ लास्ट में, सबसे लास्ट में जाएगा, तो उसके बाद से ये ए यहाँ आएगा और आर कहाँ जाएगा, यहाँ आएगा। तो सी ए आर एफ से देखो कोई शुरू हुआ है, देख लेते हैं सी ए आर एफ से दो हैं, दो मिले हैं हमें, सी ए आर एफ इसमें मिला है, सी ए आर एफ इसमें मिला है, बाकी ये ऑप्शन दोनों क्या हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे। उसके बाद से इसको देख लेते हैं, एन आएगा पहले एफ के बाद, तो किसमें एफ के बाद एन आ रहा है, ऑप्शन एफ के बाद एन किसमें आ रहा है, ऑप्शन डी में आ रहा है, तो ऑप्शन डी हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। एन यहाँ आ जाएगा, आपका टी कहाँ चला जाएगा, लास्ट में चला जाएगा, आई यहाँ आ जाएगा और ओ कहाँ, ये ओ आ जाएगा, यहाँ आई आ जाएगा। तो ये हमारा ऐसे करने का हो गया कि हम पहले देख लेते हैं कि कौन सा ऑप्शन पहले ख़त्म हो जा रहे हैं और जो सिमिलर है उनमें देख लेते हैं कहाँ तक वो सिमिलरिटी, उसके बाद वाला देख लेते हैं, बस तुरंत मिल जाता है, हम लोग आंसर मार देते हैं कि ऑप्शन डी होगा। ये 2016 में आया था। अगला क्वेश्चन बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ। बोला यदि किसी निश्चित कोड में डेट को डब्ल्यू जे जी वी लिखा जाए तो निम्नलिखित में से किट किस कोड को कम लिख में लिखा जा सकता है। ये आपसे पूछ रहा है कि अगर डेट को ये लिखा जा रहा है किसी कोड भाषा में तो निम्नलिखित में से किस कोड को कम के लिए लिखा जा सकता है, कम किसके लिए लिखा जा सकता है, ये पूछ रहा है आपसे। ठीक है, चलिए इसे देख लेते हैं।
यहाँ पे डेट है, इसकी कोड आपका प्लेस वैल्यू पता है। प्लेस वैल्यू क्या होती है डी की, डी से प्लेस वैल्यू इसकी क्या होती, डी की चार होती है और डब्ल्यू की कितनी होती है, तेईस होती है। तेईस और चार सत्ताईस, मतलब ये अपोजिट पेयर है। वैसे ए का देखे, ए और जेड ये कितने पे होता है, एक पे होता है, और जेड कितने पे होता है, छब्बीस पे होता है। तो छब्बीस और एक सत्ताईस, मतलब जब भी CODING DECODING में किसी भी वैल्यू का अगर कोई भी दो वैल्यू हैं उनके प्लेस वैल्यू का सम सत्ताईस होता है तो ये जान लेना वो कहीं ना कहीं अपोजिट पेयर है। मतलब कि जैसे यहाँ डी है तो जस्ट इसके जब ए बी सी डी आप पूरा लिखोगे, A B C D E F तेरह तक होगा, एम पे तेरह आता है, फिर एन से जब ऐसे M N O P Q ऐसे लिखना स्टार्ट करोगे तो यहाँ जेड के ए के नीचे जेड ही आएगा, बी के नीचे क्या आएगा आपका, वाई आएगा। तो ये अपोजिट पेयर वाले बन जाते हैं। तो अपोजिट पेयर का सम हमेशा सत्ताईस होता है। तो यहाँ पता चल गया बीस के साथ सात लगा हुआ है तो सत्ताईस, ई के साथ वी लगा हुआ है तो सत्ताईस। तो पूछ रहा है कि कम को क्या लिखा जाएगा, सी ओ एम ई, ठीक है। तो अब ये इसका वैल्यू होता है तीन, ये होता है पंद्रह, ये होता है तेरह और ये पाँच। तो तीन में क्या जोड़ोगे तो सत्ताईस हो जाएगा, क्योंकि अपोजिट पेयर ही जोड़ना है। तो चौबीस तीन सत्ताईस, ठीक है। चौबीस पे क्या होता है, एक्स आता है, और इसमें पाँच में कितना जोड़ोगे कि सत्ताईस आ जाएगा, बाईस पाँच सत्ताईस, तो बाईस पे क्या होता है, वी होता है। ये सब याद होना चाहिए आपको कि लेटर की पोजीशन वैल्यू क्या है। तो देख लो जहां लास्ट में फर्स्ट लेटर एक्स हो, लास्ट लेटर वी हो, कौन सा है, एक ही ऑप्शन दिख रहा है आपका, सभी खत्म हो गए, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है और ये भी नहीं है, तो लास्ट कौन सा है, ऑप्शन ए सही हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका हो गया करने का तरीका कि आप सिर्फ दो को पता कर लिए, क्योंकि यूपी जो आपका यूपी पीसीएस चाहे यूपीएससी हुआ, ये लोग ऑप्शन बहुत आसान से सेट करते हैं। यही आपका अगर बैंकिंग होता है, एसएससी होता, तो उसमें क्या होता है, एकदम नियर अबाउट जो है, चाहे यूपी ट्रिपल एससी होता, उसकी REASONING में आपका जो मिलेगा ऑप्शन जो CODING DECODING का इतना नियर अबाउट होता है कि चारों सेम पे रहते हैं, वो आपको पूरा करना ही पड़ेगा तभी जाके आपको पता चल पाएगा कि उसका आंसर क्या होगा एग्जैक्ट। अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है। इसमें भी टेबल को कोड किया गया है। ये यूपी पीसीएस का क्वेश्चन है, पहले वाला भी पिछले वाला भी दो हज़ार उन्नीस का क्वेश्चन था यूपीपीसीएस का। <coughs> अगला जो अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है ये भी यूपीपीसीएस प्री दो हज़ार अठारह का क्वेश्चन है। इसमें बोल रहा है कि टेबल को कोड किया गया है, ठीक है, you C E P J में पूछ रहा है चेयर का कोड क्या होगा, आपसे चेयर का कोड पूछ रहा है। बस आप इसकी प्लेस वैल्यू लिखिए, बीस होता है, ये ए होता है, ये दो होता है, एल कितने पे होता है बारह पे, ई कितने पे होता है पाँच पे। वैसे ही you see, you कितने पे होता है इक्कीस पे, सी कितने पे होता है आपका तीन पे, ई कितने पे पाँच पे, पी सोलह पे और जे दस पे होता है। तो देख लो क्या ऐसे कोड किया गया, बीस से इक्कीस कितने का प्लस हुआ एक का, एक से तीन कितने का प्लस हुआ दो का, दो से पाँच कितने का तीन का, बारह से सोलह कितने का प्लस चार, ई से पाँच से दस कितने का प्लस पाँच, मतलब क्या चल रहा है, plus one plus two plus three plus four plus five, बस सेम ऐसे इसे कोड कर दो। यहाँ प्लस वन होगा, प्लस टू होगा, प्लस थ्री होगा, प्लस फोर होगा और यहाँ प्लस फाइव होगा। तो पहले को देख लेते हैं, सी का कोड प्लस दो करोगे तो तीन पे दो ऐड करोगे तो पाँच आ जाओगे, पाँच पे क्या होता है ई। ऐसे ही आर होता है कितने पे, अट्ठारह पे, अट्ठारह पे पाँच ऐड करोगे तो आठ पाँच कितना होता है तेईस, तेईस पे क्या होता है आपका <coughs> डब्लू। तो देख लो किस वाले कोड में पहले ई आ रहा है आपका, सॉरी सी पे एक प्लस करोगे तो क्या आएगा, ई नहीं डी आएगा, ठीक है। तीन पे एक प्लस करोगे, दो नहीं करना, तीन पे एक प्लस करोगे तो डी आएगा और लास्ट वाले में क्या आएगा, डब्लू आएगा। तो आपका कहाँ है देखो, ऐसा कौन सा ऑप्शन में मिल रहा है, ये तो है नहीं, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये ऑप्शन मिल रहा है, ऑप्शन भी आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, पूरा करने की जरूरत नहीं है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन। इसमें बोला एक निश्चित कूट में पेन को थ्री वन मतलब थर्टी वन लिखा गया है, उसी में पी ए आर को क्या लिखा है, थर्टी फाइव लिख रहा है। मतलब ये कैसा है CODING DECODING का, ये है आपका लेटर टू वर्ड की coding decoding. Types of coding में अगर हम बताएं तो ये लेटर टू वर्ड है। मैंने CODING DECODING के चैप्टर के वीडियो बनाए हुए हैं आपके कॉन्सेप्ट बेसिस पे, उसे आप जाके यूट्यूब पे देख सकते हो। आपके पूरे के पूरे REASONING में जितने भी कॉन्सेप्ट बेसिस पे आपके चैप्टर हैं, चाहे वो क्लॉक है, कैलेंडर है, ब्लड रिलेशन है, डिस्टेंस डायरेक्शन है, ठीक है, आपका जो भी होगा, ब्लड सिलोगिज्म है, आपका पूरा का पूरा इसके कॉन्सेप्ट बेसिस पे आपके लेक्चर पड़े हुए हैं चैनल पे, आप जाके उसे देख सकते हो। और यहाँ पे मैं आपसे कराऊंगा क्वेश्चन बेसिस पे, क्वेश्चन जितने भी हैं, चाहे वो CODING DECODING का हो, ब्लड रिलेशन, जितने भी PREVIOUS YEAR पीसीएस में, चाहे यूपीएससी में, चाहे एमपी पीसीएस है, राजस्थान पीसीएस में जो भी क्वेश्चन आया होगा वो मैं आपको यहाँ पे कराऊंगा। और जब एक बार उस कॉन्सेप्ट को देख लेंगे, यहाँ पे देख लेंगे, यहाँ पे भी मैं कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ, इसमें ज़्यादा कोई खासा कॉन्सेप्ट नहीं है CODING DECODING REASONING में बहुत से ऐसे चैप्टर हैं जिसमें कोई कॉन्सेप्ट नहीं, जैसे CODING DECODING, इसमें आपको क्या होना चाहिए, CODING DECODING का क्वेश्चन करने के लिए आपको सिर्फ उसकी प्लेस वैल्यू याद होनी चाहिए, एकदम मुँह पे याद होना चाहिए, तो बहुत आसानी से कर ले जाओगे। चलो क्वेश्चन है ट्वेंटी नाइन, बोला है पी ए एन को कोड किया गया है थर्टी वन से और पी ए आर को कोड किया गया है थर्टी फाइव से, तो पूछ रहा है पेट का कोड क्या होगा। अब इसे देखते हैं, पी वैल्यू कितनी होती है पहले सोलह पे, ए वन पे, ये पंद्रह पे, तो इसको करो तो क्या होगा तीस इकतीस एक, सबको प्लस कर दो, सोलह प्लस एक, एन कितने पे होता है फोर्टीन पे होता है, सोलह एक फोर्टीन, तो सबको प्लस करोगे तो कितना आएगा थर्टी वाला आएगा। उसी तरह से यहाँ पे सोलह एक और अट्ठारह, इन सबको प्लस करोगे, ठीक है,
पी ए आर, तो सोलह एक और अट्ठारह आपका प्लस होगा तो ये कितना आएगा, थर्टी फाइव आएगा। तो सेम ऐसा ही सोलह प्लस एक सत्रह और बीस ऐड कर लोगे तो कितना आ जाएगा, सैंतीस, ऑप्शन में दिया होगा। तो ये पूरा का पूरा ये इतना आसान है कि प्लेस वैल्यू को ही प्लस कर दिया गया। कई क्वेश्चन ऐसे आते हैं कि इनको क्या करेगा, सिंगल डिजिट में करेगा, छः एक सात, फिर सबको ऐड करके चार एक पाँच, फिर एक, तो इसको ऐड करेगा पाँच एक छः और सात छः तेरह, तब तेरह लिखा रहेगा। तो ऐसे कहीं CODING DECODING आए तो ये भी सब आपको सोचना पड़ेगा कि अगर कहीं पी ए एन यही लिखा होता और इसको कह देता कि ये तेरह है इसका कोड, और पी ए आर का भी ऐसे ही कर देता तो आपसे पूछता, तो उस समय आपको सोचना पड़ेगा कि सिर्फ प्लेस वैल्यू का ही सम नहीं, उसमें यह भी हो सकता है कि प्लेस वैल्यू जो है उसका जो है पूरे डिजिट का सम सिंगल डिजिट में कर दिया गया, उसके बाद से उसका सम किया गया है। तो कई टाइप से क्वेश्चन बन सकते हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीस, इसमें बोल रहा है आपसे कि जी जे, ठीक है, जी जे जैसे संबंधित है वैसे ही जी जे जिस प्रकार से क्यू यू से संबंधित है उसी प्रकार से आपको बताना है कि ऑप्शन में कौन सा ऐसा है कि जैसा इन दोनों के बीच में रिलेशन है, कौन सा ऑप्शन होगा। तो ऑप्शन से इसे कर सकते हैं कि पहले तो हम इनमें रिलेशन देख लें कि कैसा रिलेशन है। जैसे जी और जे, जी किस पे होता है, प्लेस वैल्यू इसकी कितनी होती है सात, और जे कितने पे होता है दस पे, और क्यू कितने पे होता है सत्रह पे, और यू इक्कीस पे। इनके बीच में डिफरेंस कितने का है प्लस तीन, और जे और सत्रह और इक्कीस इनमें डिफरेंस कितने का है क्यू और यू में प्लस चार, सात चार ग्यारह, तभी इक्कीस। तो सेम चीज आपको ढूंढना पड़ेगा ऑप्शन में कि किस ऑप्शन में ऐसा है कि सेम डिफरेंस है। देखिए बी और सी में कितने का डिफरेंस हुआ, बी और सी, बी के बाद सी आता है प्लस वन का, तो ये तो मैच खाया नहीं। जैसे यहाँ पे तीन है तो यहाँ चार होना चाहिए, ठीक, तो यहाँ प्लस वन हो रहा है तो ये तो ऑप्शन होगा ही नहीं, ये खत्म हो गया। ए और बी वाला इसमें भी एक का डिफरेंस आ रहा है, ये भी नहीं होगा। ए और डी में देख लेते हैं, ए और डी में तो ए से डी कितने का अंतर है प्लस तीन का, क्योंकि एक पे होता है और ये एक चार पे होता है, तो ये तो मिल गया। उसी तरह एस डब्ल्यू को देख लेते हैं, क्या इसमें चार का अंतर है, क्योंकि चार का अंतर चाहिए, ये उन्नीस पे होता है, ये कितने पे होता है तेईस पे होता है, तो नौ चार तेरह, तो यही होगा तेईस, ठीक। तो सेम जैसे जी जे क्यू यू थे वैसे ही ए डी और एस डब्ल्यू है, तो ये ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ये कब आया था क्वेश्चन, यूपीपीसीएस प्री दो हज़ार अट्ठारह का क्वेश्चन है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
क्वेश्चन क्या है इसमें वो देख लीजिए, अगले पेज पे चला गया, कुछ क्वेश्चन नोट कर लिए। यदि किसी किसी निश्चित कोड भाषा में A L M I R A H को क्या लिखा जाता है, B N P M W G O, तो उसी कोड भाषा में D N R W L U A को क्या लिखा जाएगा। ठीक है, तो इसमें आपको देख लेते हैं कि क्या है इसमें, कैसे कोड किया गया है। इसमें सिंपल सी बात है, सबकी प्लेस वैल्यू आपको याद होनी चाहिए। पहला काम तो आपको यही करना है, जो भी अगर CODING DECODING आ जाए उसमें प्लेस वैल्यू लिखना है। प्लस वन, यहाँ पे वन होगा इसकी प्लेस वैल्यू, ये ट्वेल्व होगा, ये थर्टीन होगा, ये नाइन होगा, ये अट्ठारह होगा, एक होगा, ये आठ होगा। इसकी प्लेस वैल्यू ये दो होगा, ये चौदह होगा, ये सोलह होगा, और एम कितने पे, तेरह पे, ये तेईस पे, ये सात पे, ये पंद्रह पे। ठीक, अब देख लेते हैं इसमें क्या डिफरेंस है। प्लस वन है, इसमें कितना बारह से चौदह प्लस दो हो गया, इसमें प्लस तीन हो गया, नौ से तेरह प्लस चार, अट्ठारह से आठ पाँच तेरह प्लस पाँच, मतलब ये अब मिल गया कि ऐड होता चला जा रहा है, plus one plus two plus three plus four plus five plus six plus seven. उसी तरह इसमें भी डी एन आर डब्ल्यू, इसका प्लेस वैल्यू क्या है फोर, इसकी फोर्टीन, इसकी एटीन, इसकी तेईस, एल बारह पे, यू इक्कीस पे, एक अट्ठा वन पे। डी एन आर डब्ल्यू को किस कोड भाषा में लिखा जा सकता है? ठीक है, तो इसमें आपको उल्टा चलना पड़ेगा। जैसे यहाँ क्या है मैं बता दे रहा हूँ कि मैक्सिमम क्या होता है, क्वेश्चन गलत पढ़ते समय गलती हो जाती है कि आप सोचते हो कि उसमें सेम ऐसा ही पूछा रहेगा कि जैसे इसमें पूछा था A L M I R A H को ये कोड लिख दिया गया, तो आप सोचोगे कि इसको डी एन वाले को क्या लिखा जाएगा। इसमें अगर प्लस वन करोगे तो ई आएगा, यहाँ पे आपका सब जो है क्या किसमें मिल रहा है, सी में मिल रहा है, टी में मिल रहा है, इस हिसाब से आपका मिल रहा है क्वेश्चन। तो इसमें आपका जो बनेगा कि इस डी एन आर, ये आपका ये कोडेड फॉर्म दिया हुआ है D N R W L U A, ये दिया हुआ है। अब पूछ रहा है कि किसको कोड किया गया है, ठीक है, कौन सा ऐसा यहाँ पे वर्ड होगा जिसे कोड करने पे ये मिला है, D N R W L U A. जैसे यहाँ पे ये था, इसे कोड करने पे ये मिला, तो यहाँ से हम क्या किए प्लस वन चले, जब यहाँ से यहाँ आना था तो प्लस वन चले। अब <coughs> सॉरी, अब हमें यहाँ से नीचे से ऊपर जाना है तो हम क्या करेंगे, वही चीज़ माइनस में चलेंगे, तो यहाँ से माइनस करेंगे एक, तो हम कहाँ पहुँचेंगे सी पे। उसी तरह यहाँ पे जब माइनस करेंगे एन, तो यहाँ पे कितना, कहाँ पे पहुँचेंगे हम, ये माइनस दो करेंगे तो यहाँ पे चौदह में से दो जाएगा तो एल हो जाएगा। उसी तरह लास्ट लेटर को देख लेते हैं, लास्ट लेटर का क्या होगा, यहाँ से अगर हम माइनस करें, एक से माइनस करेंगे, कहाँ पे कितना माइनस करना है, माइनस सात करना है यहाँ पे। तो जब माइनस सात करेंगे तो हम कहाँ पहुँचेंगे, टी पे पहुँचेंगे, टी पे पहुँचेंगे। तो देख लेते हैं सी और टी किसके लास्ट में सी है, पहले सी है और लास्ट में टी है। देखो दो हाँ मिल जाएंगे तुम्हें, एक तो ये खत्म हो गया, ये नहीं होगा, ये नहीं होगा। दो ऑप्शन में आपको क्या मिल रहा है, सी और टी मिल रहा है, मगर सी के बाद जस्ट एल मिल रहा है हमें, तो वो किस में मिल रहा है, ऑप्शन सी में मिल रहा है। तो हमारा ऑप्शन सी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो पूरा करने की जरूरत नहीं है, बस इस क्वेश्चन में ये ध्यान रखना था कि जो मैंने सोचा कि इसमें अलग है आपका, कि इसमें बोला है कि A L M I R A को B N P M W G O से कोड किया गया है, ठीक। फिर बोल रहा है तो निम्नलिखित में से किस कोड को, मतलब ये वाला पूछ रहा है कि किस कोड को D N R W L U A लिखा जाएगा, मतलब बस उसका उल्टा पूछ दिया आपसे, ठीक है। तो उसके परेशान नहीं होने की जरूरत है कि ये आपको दिया हुआ है कोडेड, तो किस वाले कोड को इसमें कन्वर्ट किया गया, बस वो वाला निकालना है। तो हम बस यहाँ से जो चीज़ यहाँ प्लस में हो रही थी हम यहाँ से माइनस में चलते जाएंगे तो हमारा ये मेन वर्ड निकल आएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका यूपीपीसीएस 2016 में आया हुआ है, सिंपल सा क्वेश्चन है ये। पूछ बोल रहा है कि Delhi D E L H I Delhi को किसमें कोड किया गया है, H I P L M में, और पूछ क्या रहा है Q E H V E W को कोड क्या होगा। <coughs> चलिए देखते हैं। डी की प्लेस वैल्यू पहला का चार पाँच बारह आठ नौ, एच की प्लेस वैल्यू क्या होगी आठ, आई की नाइन, पी की क्या होगी सोलह बारह तेरह। ये प्लेस वैल्यू जब तक आपको याद नहीं है तो आप जल्दी से ये क्वेश्चन कर नहीं पाओगे, ठीक है। अब इसमें कैसे पता चला कि ये किसके आसपास का ये कोड लिखा गया है, आपको कैसे ये कोड किया गया है, ठीक है। तो डी से एच, डी से एच, ई से I, L से पी, एच से एल और आई से एम। इसमें कितने कितने का डिफरेंस निकला है, इसमें तो साफ साफ दिख रहा है प्लस चार है, चलो देख लिए। पाँच से नौ जा रहा है, इसमें भी कितने का है, प्लस चार है। बारह से सोलह जा रहा है, किसमें कितने का है, प्लस चार है। एच से बारह जा रहा है, कितने का, आठ चार बारह, प्लस चार है। इसमें नौ से तेरह जा रहा है, प्लस चार, मतलब सब में कांस्टेंट कितने का इंक्रीमेंट हो रहा है, प्लस फोर का हो रहा है, ठीक है। तो प्लस फोर का हो रहा है, तो अब हम इसमें देख लेंगे, एकदम सिंपल सा है, प्लस चार चार करना है तो क्यू, क्यू की प्लेस वैल्यू पहले लिख लो सत्रह पाँच आठ बाईस पाँच तेईस, इसमें कितना ऐड करोगे प्लस फोर, तो सात चार ग्यारह, मतलब कित पे आ जाओगे इक्कीस पे। इक्कीस पे क्या आता है आपका, इक्कीस पे आता है आपका यू, इसमें कहीं कोड में दिया नहीं है कि क्या है आपका इक्कीस पे कौन सा आता है, ठीक। तो इसका मतलब इसमें क्या तो बोला Q U H V E W कूट है, ठीक है। वर्ड पे जाइए, कूट है, किसका कूट है। जब भी आपका यू नहीं दिखा इस ऑप्शन में तो आपको पता करना है कौन सा, क्योंकि अगर इसका कोड सिंपल ऐसे ही यह होता है कि सत्रह में चार ऐड करते इक्कीस पे होता तो यहाँ कहीं ना कहीं किसी ऑप्शन में यू से स्टार्टिंग होती। मतलब आपको ये ये वाला कोड नहीं पता करना है, वो ऑलरेडी कोड दिया गया है, आपको ये पता करना है कि ये कोई वर्ड है यहाँ पे, इसकी कोडिंग की गई है, तो उसका कोड करते समय क्या आया है, Q E H V E W ये आया हुआ है। अब यहां से पता चलना करना है कि ये वाला अवार्ड क्या है जिसकी कोड करके Q E H V E W आया हुआ है। तो बस इसमें क्या करेंगे, जैसे यहाँ पे इसका सत्रह है, ये पाँच है, ये आपका क्या है आठ है, ये बाईस है, ये पाँच है, ये तेईस है। तो यहाँ से जैसे प्लस फोर करके आते थे ना, यहाँ से जब यहाँ आएंगे प्लस फोर करेंगे, मगर यहाँ से जब यहाँ जाएंगे तो हम माइनस फोर करेंगे। तो सत्रह में से चार माइनस करोगे तो कहाँ पहुँचोगे <coughs> तेरह पे, ठीक। वैसे ही पाँच में से चार माइनस करोगे तो कहाँ पहुंचोगे एक पे। तो ये तेरह पे क्या आता है एम, एक पे क्या आता है ए। तो देखो एम और ए से क्या स्टार्टिंग है, एक ऑप्शन स्टार्ट है मद्रास, ठीक, बाकी कोई नहीं है, ये आपका खत्म हो जाएगा। तो ये आपको देखना पड़ेगा कि जैसे इसमें तो सिंपल ऐसा कुछ लिखा नहीं है, इसमें सिर्फ बोल दिया कि अगर दिल्ली को ये किया जाता है तो Q E H V E W कूट है, ठीक। ये कूट है पूछ रहा है तो कई बच्चे कंफ्यूज हो जाएंगे, हो सकता है कि Q E H V E W का ही कूट पूछ रहा है कि इसको कैसे लिखेंगे कोड करके, मगर इसके अगर वैसा लिख होता तो इसमें कहीं ना कहीं ऑप्शन में आपका किससे स्टार्ट होता, यू से स्टार्ट होता, पाँच चार नौ यू के बाद आई आता, ऐसा कोई है नहीं, कहीं ना कहीं सत्रह से कम है। इसका मतलब इससे कौन सा पूछा है हमसे, ये पूछा है कि ऐसे कौन सा वर्ड था जिसके कोड करके ये बनाया गया है, तो वो वर्ड बताओ। तो हम यहाँ से क्या करेंगे, बस माइनस वाले फॉर्म में जाएंगे, क्यू से माइनस चार चले जाएंगे, ई से माइनस चार चले जाएंगे, तो हमारा आ जाएगा तेरह और एक, तेरह एक मतलब एम और ए आना चाहिए, तो एम और ए किसी एक ऑप्शन में सिर्फ आ रहा है, बाकी किसी में नहीं आ रहा, तो ऑप्शन बी हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ऐसे ही इसे एच है तो इसमें भी माइनस चार करोगे तो आठ में से चार जाएगा तो चार बचेगा, तो डी होना चाहिए, ठीक। इसमें से चार माइनस करोगे तो यहाँ क्या आना चाहिए, आर होना चाहिए, तो पूरा मद्रास आपका ये बन जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन इसे रफ कर देते हैं, काफ़ी हो गया। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, ये आपका नंबर पे CODING DECODING है, नंबर की ही CODING DECODING किया गया, इसमें प्लस साइन लगा गया है, तो ये मैथ मत समझ लेना इसे कि ऐड करके क्यों, या 30 और 40 ऐड किया जाए तो पच-, 70 होना चाहिए, यहाँ तो 1520 लिख दिया है। तो इसका, इसमें जो होता है कि आपका प्लस माइनस और मल्टीप्लिकेशन का सिर्फ साइन लगा रहेगा, उसका भी कुछ ना कुछ कोड होता है कि ये जो अगर प्लस लगा हो सकता है मल्टीप्लिकेशन का हो, हो सकता है डिवाइड का हो, इसमें मैथमेटिक्स का रूल नहीं चलेगा। चलिए तो इसमें देखते हैं क्या रूल चलता है। 30 40 बीच में प्लस का साइन लिखा है और 15 20 लिखा है, <coughs> तो तुरंत आपके दिमाग में क्लिक हो जाना चाहिए कि 30 का आधा कितना होता है, हाफ, 15, 40 का हाफ कितना होता है, 20, बस उसी को लिख दिया है दोनों का, 15 और 20 हो गया, एक साथ मिला के लिख दिया। 36 का हाफ 18, 28 का हाफ 14, 40 का हाफ 20, 20 का हाफ 10, ठीक, दोनों वाले प्लस के उधर वाले साइन का हाफ और प्लस के इधर वाले साइन का हाफ लिख के, के एक में लिख दिया है। वैसे ही आपको 50 और 22 का बताना है तो 50 का हाफ कितना हो जाएगा 25, और 22 का हाफ कितना हो जाएगा 11, तो 25 11 जहां हो वही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। ये भी पीसीएस प्री 2016 में पूछा गया था। वैसे सोचते तो अगर सोचते रह जाओगे और ये हो नहीं पाएगा आपसे। ठीक है, 34 पे आते हैं। 34 नंबर क्वेश्चन, इसमें बोला निम्नलिखित में से जी और क्यू, जी और क्यू के बिल्कुल मध्य है, कौन सा है मध्य में ये बताना है आपको। तो जी कितने पे आता है, लेटर बताना है जी और क्यू के बीच में, या तो जी से लिख लो, जी के बाद H I J K L M N O P Q तक पूरा लिख लो, या जी कितने पे आता है 7 पे और क्यू कितने पे आता है 17 पे। तो आप क्या करोगे, 17 माइनस 7 कितना आया 10, ठीक, उसके बीच में पूछ रहा है तो इसका हाफ कर दो, 5 आ जाएगा। तो 7 में 5 ऐड कर दोगे तो कितना आएगा 7 5 12, 12 पे क्या आता है एल, तो इसके मध्य में कौन सा लेटर होगा एल होगा। या आप सिंपल सी बात है, आप जी से लेके क्यू तक लिख लो और देख लो बीच में कौन सा लेटर आ रहा है, वैसे भी आपका निकल आएगा आंसर। दोनों तरीके हैं, दोनों तरीके से कर सकते हैं आप लोग। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 35। इंग्लैंड का कोड किया गया, यदि इंग्लैंड को 1 2 3 4 5 6 पे कोड किया गया है और फ्रांस को 7 8 5 2 9 1 लिखा गया है किसी संकेतिक भाषा में, तो ग्रीस को इसी कूट में कैसे लिखा जाएगा? तो ये उल्टे वाला नहीं है, ये ना सोचना। अब इसमें क्या है, सिंपल सी बात है, इसमें सिर्फ कॉमन वाला आ गया कि इंग्लैंड जो ग्रीस, ये आपका वर्ड यूज हुआ है, वो कहीं ना कहीं इसमें जितने लेटर यूज हुए होंगे उन्हीं से बना है। जैसे यहाँ पे जी है, ई है, तो जी ई यहाँ से हो गया। आर कहाँ पे है, इसमें मिल जाएगा आर आपका। सी किसमें मिलेगा, इसमें भी मिल जाएगा, और ई किसमें मिल जाएगा, इसमें भी मिल जाएगा। मतलब जो भी वर्ड यहाँ पे ग्रीस में यूज हुए हैं कहीं ना कहीं इन दोनों में है, तो बस उनका कोड उठा के आपको लिख देना है। जी देखिए किसमें है, इस पे है तीसरे नंबर पे, तो तीसरे नंबर का कोड क्या होगा, तीन होगा जी का कोड, ठीक है, जी का कोड तीन। आर का कोड क्या होगा, आर इसमें दूसरे नंबर पे आठ, तो थ्री एट। लास्ट में ई है पाँच, देखो लास्ट में ई है तो ई का कोड देख लेते हैं। ई का कोड क्या है यहाँ पे लास्ट में वन है, तो इसके भी लास्ट में वन होना चाहिए, तो थ्री एट लास्ट में वन। देखो ये ऑप्शन नहीं होगा, ये ऑप्शन नहीं होगा, देखो इसके होने की संभावना है और इसके होने के, क्योंकि थ्री एट इसमें भी मिल गया, लास्ट में वन इसमें भी और इसमें भी मिल गया है। चलो एक लेटर और बढ़ जाते हैं। ई का कोड क्या है वन, तो थ्री एट वन अभी भी आ गया, दोनों में सेम सेम है। फिर ई का कोड क्या होगा, फिर वन होगा। अब देखो ये कैंसिल हो जाएगा क्योंकि थ्री वन एट वन के बाद यहाँ नाइन आ गया, तो यह नहीं हो सकता, तो बचा क्या आपका, यही हो सकता है, तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट होगा। ठीक है, अगले कोड की तरफ बढ़ते हैं। बोला यदि कैश को ई सी यू जे लिखा जाए, सी ए एस एच है, इसको क्या लिखा जाए, ई सी यू और जे, तो बैंक को क्या लिखा जाएगा। ठीक है, तो बस इसकी पहला प्लेस वैल्यू लिख लो। बैंक का कूट होगा पूछा है, तो इसका प्लेस क्या होगा, तीन एक उन्नीस आठ पाँच तीन इक्कीस दस। बी का कोड क्या होगा दो, ए का कोड क्या होगा वन, एन का फोर्टीन, के का ग्यारह। ठीक है, अब इसमें देख लेते हैं क्या चल रहा है। सी से पाँच ई जाना है, मतलब तीन से पाँच जाना है, कितने का प्लस हुआ दो का। ए से तीन जाना है, कितने का प्लस हुआ एक से तीन प्लस दो का। उन्नीस से इक्कीस जाना है, बीस और इक्कीस प्लस दो का। आठ से दस जाना है तो प्लस दो का, तो सब में प्लस दो बढ़ रहा है, तो हम भी क्या करेंगे, इन सब में प्लस दो बढ़ा देंगे। दो से दो चार, चार पे क्या आता है डी, इसमें दो तो सी, इसमें दो चौदह दो सोलह, सोलह पे क्या आता है पी, तो डी सी पी देखो कहाँ आ रहा है, एक ही ऑप्शन है। ये सब पहले ही कैंसिल हो गया, पूरे करना ही नहीं, एक सिर्फ यही कर लिए होते कि दो से प्लस दो डी आ रहा है तो डी से एक ही चीज़ शुरू हो रहा है, ऑप्शन ए वाला, यही आंसर होगा। ये भी किसका है, यूपीपीसीएस प्री 2015 का क्वेश्चन है, आसान सा। तो आपका जो भी CODING DECODING आपका मिलेगा पीसीएस के पेपर में बहुत आसान मिलेगा, बहुत ज़्यादा उसमें दिमाग नहीं लगाना है आपको, बहुत ज़्यादा दिमाग लगाओगे तो पक्का गलत करके आओगे।
चलिए अगला क्वेश्चन आपका CODING DECODING पार्टी से कर दिया है, आपके जो पॉलिटिकल पार्टी है उसको कोड कर दिया गया। सीपीआई को क्या कह दिया है, डीएमके है। सीपीआई को एक बॉक्स में करके बोल रहा है कि अगर ये सीपीआई जो है डीएमके है तो निम्नलिखित में से कौन सा बीजेपी होगा। ठीक है, इसमें पूछ रहा है कौन सा बीजेपी होगा। ठीक, <coughs> तो इनमें से जो आपके ऑप्शन दिखा है इसलिए बोला है निम्नलिखित में से कौन बीजेपी होगा। तो सीपीआई देख लेते हैं, सीपीआई को कोड किया है डीएमके में, तो सी की प्लेस वैल्यू तीन, सोलह और नौ, ये कितना ऐड हुआ प्लस एक, और सोलह से एम कितने का हुआ माइनस तीन, क्योंकि ये तेरह पे होता है और ये चार पे होता है, तो बीच वाला क्या माइनस हुआ है। नौ से के, नौ के बाद के पे कितने बात है ग्यारह पे, तो ग्यारह वाले में क्या हुआ है नौ के बाद दस ग्यारह कितने का प्लस हुआ, दो का प्लस हुआ है। ठीक है, तो plus one minus three plus two चल रहा है। तो पूछ रहा है बीजेपी का कोड क्या होगा, बीजेपी को कैसे लिखा जाएगा। तो जो इसमें चला वही चीज़ हमें इसमें चलाना है। ये दो पे होता है, ये दस पे होता है, और ये कितने पे होता है, पी सोलह पे होता है। तो पहले तो एक प्लस करेंगे, तो दो पे एक प्लस करेंगे तो तीन आ जाएगा सी। सी वाले कितने हैं, तीन ऑप्शन दिख रहे हैं हमें, ये खत्म हो जाएगा उस समय। उसके बाद से जे जो है इसमें माइनस तीन करेंगे, क्योंकि बीच वाले माइनस तीन हुआ है तो दस में माइनस तीन करेंगे तो सात पे पहुंचेंगे। सात पे क्या होता है जी, तो देख लो सी और जी किस में है, तो सी जी किसमें है, सिर्फ एक में दिख रहा है, ऑप्शन बी में दिख रहा है, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा सी जी। और इसमें कितना होगा प्लस टू होगा, तो सोलह दो अट्ठारह हो गया, तो सी जी आर तो होगा सी जी आर, तो हमारा ऑप्शन बी ही था, यह हमारा सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट। थर्टी एट में क्या है, के ए एम एल को लिखा गया है। इसमें सिम, इसमें थोड़ा सा आपको अलग सोचना पड़ेगा एक के लिए। कमल, इसको लिखा गया है टू वन फोर वन थ्री, और पूछ रहा है आपसे M A H, M A H A L का। देखिए इसमें एम भी जो है इसी से है, ए भी जो है इसी से है, एच जो है कहीं ना इसमें नहीं है। ठीक है, तो कैसे करें, और सिंगल एक ही दिया हुआ है, तो आपको कुछ नहीं करना, जितने वर्ड इसमें दिए गए हैं उसका तो सेम समझ लो वही कोड होगा। जैसे एम, एम का कोड क्या होगा फोर, ए का कोड क्या होगा वन, एच नहीं दिया छोड़ दो अभी, इसका वन, एल का कोड क्या होगा तीन, तो फोर वन देख लो फोर वन और लास्ट में वन थ्री किसमें है, फोर वन वन थ्री इसमें नहीं है, फोर वन वन थ्री इसमें नहीं है, इसमें भी नहीं है, तो आपके तीन ऑप्शन तो खत्म ही हो गए, बचा क्या आपका बी, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। इसका मतलब एच की जगह क्या रख दिया, उसकी प्लेस वैल्यू लिख दिया है। इसमें और कोई कोड नहीं मिला, एच नहीं मिला कॉमन, तो उसकी प्लेस वैल्यू लिख दिया। तो बस जब भी ऐसा कुछ क्वेश्चन आ जाए जहां आपको ऐसा लगे कि कोई एक वर्ड छूट रहा है, एक वर्ड की कोड इसमें नहीं है, तो आप उसकी प्लेस वैल्यू से उस रख सकते हैं वहाँ पे। ठीक है, ये भी 2013 का क्वेश्चन था। अगले क्वेश्चन की तरफ पढ़ते हैं। <coughs> अगला क्वेश्चन है आपका, इसमें बोला है वेडनेसडे को लिख के लिखने का निम्नलिखित में से कौन सा सही ढंग होगा, जबकि शब्द के प्रथम, ठीक, बीच के तथा अंतिम अक्षर और शब्द के सभी स्वर अंग्रेजी के छोटे अक्षरों में तथा शेष बड़े अक्षरों में लिखा जाए। मतलब इतना ये उल्टा सीधा बोल रहा है, उसमें कुछ है नहीं। ये बोला है जो वेडनेसडे लिखा हुआ है आपका, इसमें पहले वाले लेटर को, फर्स्ट लेटर को, ठीक है, और जितने भी आपके कौन से स्वर हैं, वॉवेल हैं, उनको किस में लिख दिया जाए, लोअर केस में, और किसको बीच में जो लेटर पड़े, बीच में कौन सा पड़ेगा, एक दो तीन चार पाँच यहाँ आ रहा है, और एक दो तीन चार पाँच यहाँ आ रहा है। मतलब पहला वाला लेटर तो स्मॉल में होना चाहिए, और कौन सा लास्ट वाला लेटर स्मॉल में होना चाहिए, अंतिम अक्षर भी बोला है, प्रथम वाला भी बोला है और बीच वाला भी बोला है। तो बीच वाला ई, <laughs> ये सभी क्या होगा, स्मॉल में होगा, और जितने इवन होंगे वो क्या होंगे, वो भी स्मॉल में होंगे। तो इवन क्या है, स्वर, मतलब इवन मतलब नहीं, स्वर पूछा है, जो स्वर होंगे वो भी किस में होंगे, स्मॉल केस में होंगे। तो ई भी क्या होगा आपका स्वर है तो ई होगा। उसके बाद डी आपका कैपिटल में हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद एन आएगा, ये भी कैपिटल में होगा क्योंकि ये तो वॉवेल है नहीं तो कैपिटल हो जाएगा। फिर ई आ गया तो बीच वाला लेटर हो गया, तो ये आपका स्मॉल में रहेगा। उसके बाद से आपका क्या आया है, एस आया है, तो एस क्या होगा, ये भी वॉवेल नहीं है तो ये भी बड़ा होगा। एस के बाद डी आया है, ये भी वॉवेल नहीं है, ये भी बड़ा होगा। ए आया है, ये वॉवेल है तो ये स्मॉल में हो जाएगा। तो ऐसा कहाँ लिखा है देख लो, डब्ल्यू ई डी, ठीक है, एन, फिर स्मॉल ई, फिर capital S, capital D, small A, small Y. तो ये आपका ऑप्शन बी से मैच खा रहा है, तो ये हो जाएगा। इसमें कुछ नहीं बोला था, बोला था पहले लेटर को, बीच वाले को और लास्ट वाले को अगर स्मॉल में लिख दिया जाए और साथ ही साथ जो वॉवेल हो उनको भी स्मॉल लेटर में लिखा जाए तो वेडनेसडे को कैसे लिखा जा सकता है, बस वही पूछा था और कुछ नहीं था इसमें।
चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। <coughs> अगला क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 40 यूके पीसीएस में आया हुआ है, उत्तराखंड पीसीएस। <coughs> इसमें पूछ रहा है, ऐसे क्वेश्चन आपके आते हैं कि दे देगा और पूछेगा इससे कौन सा नहीं बनाया जा सकता। नीचे दिए गए शब्द V E N T U R E S O M E लिखा हुआ है कि अक्षरों के किस शब्द को बनाया जा सकता है। इसमें पूछा है कि किसे बनाया जा सकता है और किसी किसी में आपसे पूछ देता है कि किसे नहीं बनाया जा सकता। ठीक है, तो देखिए पहला अगर हम ऑप्शन से करते हैं इसको आर ओ एस, आर मिल जाएगा, ओ मिल जाएगा, एस मिल जाएगा, टी मिल जाएगा, आर। देखो आर इसमें डबल नहीं है, एक ही बार है तो एक बार यूज हो गया, डबल नहीं है तो ये नहीं बन सकता। इसमें देखते हैं टी आर ए वी, तो टी आर फिर ए, ए इसमें कहीं है ही नहीं तो ये भी नहीं बन सकता। इसमें सी ऑप्शन में आते हैं S E R, S E R मिल गया, एम ओ एन कोई रिपीटिशन भी नहीं है तो इसलिए ये आराम से बन जाएगा, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। पूछा था कौन सा बन सकता है, नहीं पूछता कौन सा नहीं बन सकता है तो वो उसका अलग होता है, कोई ऐसा होता है बाकी सब बनते एक नहीं बनता, तो दोनों टाइप से क्वेश्चन पूछता है, ये ध्यान रखिएगा क्वेश्चन पढ़ते समय। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 45। <coughs> इसमें देख लेते हैं, इसमें बोला है ये है लेटर टू सिंबल की कोडिंग। बोला डाउन को कोड किया गया किससे, three at the rate nine hash, और पूछ रहा है नेम को कोड किया गया है हैश सिक्स परसेंटेज फाइव, तो मोड का कोड क्या होगा। ठीक है, तो कहीं ना कहीं आपका एम यहाँ मिल गया, ओ यहाँ मिल गया, डी यहाँ मिल गया, ई यहाँ मिल गया, मतलब जिसका कोड मिला है ये कहीं ना कहीं इसी में है। तो सेम चीज़ आपको कॉमन वाला यूज़ करना है। तो एम क्या होगा, <coughs> सेकेंड वाला परसेंटेज, ओ क्या होगा आपका इसका एट द रेट, और लास्ट लेटर क्या है ई, ई का क्या कोड है 5। तो देख लो परसेंटेज एट द रेट 5 कहाँ है, परसेंटेज एट द रेट ये है नहीं, ये है नहीं, ये है नहीं, यहाँ पे 5 नहीं इसलिए ये भी नहीं, तो बस बचा क्या आपका ऑप्शन डी, ये भी उत्तराखंड पीसीएस में आया हुआ है। ठीक, 2016 में आसान सा क्वेश्चन था। अब आते हैं अगले क्वेश्चन में, निम्नलिखित में से <coughs> डिक्शनरी ऑर्डर में आपको व्यवस्थित करना है इन सबको, कि डिक्शनरी ऑर्डर में लिखने पे जैसे आप डिक्शनरी खोलते हो तो जैसे ई वाले शब्द पे पहुंचोगे तो इनको डिक्शनरी ऑर्डर में अरेंज करना है। तो उसमें पूछ रहा है कि कौन सा मध्य में होगा, अरेंज करने के बाद इस पूरे लेटर को कौन सा मध्य में आएगा। तो चलिए देख डिक्शनरी को अरेंज करते हैं। तो सब में क्या कॉमन है, E L E C T तक कॉमन है, देखो E L E C T, E L E C T इसमें भी है, E L E C T इसमें भी है, तो सब में ये तो कॉमन है। इसका मतलब सबसे पहले क्या आएगा, E L E C T सबसे पहले नंबर पे आएगा। उसके बाद से कौन सा आएगा, उसके बाद से देखते हैं पहले डिक्शनरी में कौन आता है, टी है, उसके बाद यहाँ पे आर है, यहाँ ओ है, यहाँ आई है और यहाँ पे क्या आपका आर है, तो दो तो आर से हैं तो इसको छोड़ दो अभी। उसके बाद यहाँ ओ है, ठीक है, तो ओ से पहले क्या आ जाता है, आई आता है, तो सबसे उसके बाद कौन सा आएगा डिक्शनरी में, पहले जो आपका अल्फ़ाबेट्स में सबसे पहले जो आर और ओ के बाद सबसे पहले कौन सा आई आएगा, तो हम पहले कौन सा लिखेंगे, इलेक्शन लिखेंगे, E L E C T I O N election. Election वाले के बाद अब आपके बचा कौन कौन सा, ये हो गया है पहले नंबर पे, ये हो गया, दूसरे पे ये हो गया, अब आगे आर वाले बचे हैं, ठीक, तो आर भी ओ से बाद ही में आएगा, तो पहले उसके बाद इलेक्ट्रोड आ जाएगा, तो ये आपका तीसरे नंबर पे आ जाएगा, ठीक, यहाँ लिख लेते हैं E L E C T O R. उसके बाद से आपका आर वाले में आते हैं, तो आर वाले में आर के बाद देखेंगे, क्योंकि इन दोनों में आर तक कॉमन हो जाएगा। आर के बाद क्या सबसे पहले आएगा अल्फ़ाबेट्स में, आई आएगा, उसके बाद ही ओ आएगा, तो ये आपका चार नंबर पे हो जाएगा और ये किस पे हो जाएगा, पाँच पे हो जाएगा। तो चलिए लिख लेते हैं, ये हो जाएगा आपका E L E C T R I electric और ये हो जाएगा इलेक्ट्रोड, इलेक्ट्रोड। अब इसमें पूछ रहा मध्य में कौन सा होगा, तो एक दो तीन यहाँ से पढ़ लिया, एक दो तीन यहाँ से, तो E L E C T O R होगा। ऑप्शन ए जो होगा ये मध्य में पड़ेगा आपका, टोटल पाँच है, तो आपका तीसरा वाला जो होगा वही होगा, तो तीसरा वाला E L E C T R है, तो आपका ये ए ऑप्शन सही हो जाएगा। ये भी यूके पीसीएस का क्वेश्चन है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, ये अच्छा क्वेश्चन है, ये यूके पीसीएस में आया हुआ क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है, इसे देखते हैं। इसमें बोला एन ओ टी और टी ओ एन को जोड़ने पे 900 आया है, इनमें इनको जोड़ने पर हम संख्या नौ हज़ार नाइन हंड्रेड नाइन थाउजेंड प्राप्त करते हैं। तो एन ई टी द्वारा कौन सी संख्या निरूपित होगी, मतलब मिलेगा। अगर ऐसे ही एन ई टी का कुछ कोड होगा, जैसे एन हो गया, ई हो गया, इसमें कुछ ना कुछ सबकी प्लेस वैल्यू होगी, तभी ऐड होने पे यहाँ पे सब ये नाइन थाउजेंड मिला है हमें। तो वही बोला कि अगर एन ई टी है तो इनका जो वर्ड की वैल्यू होगी वो क्या होगी, एन का प्लेस वैल्यू मतलब प्लेस वैल्यू क्या आपका इसमें जो यूज़ हुआ है वो एन का वैल्यू क्या है, यही पूछ रहा है। तो हम देख लेते हैं टी और ई, ठीक है, ये कहीं ना कहीं जो टी की वैल्यू हो या ई की वैल्यू हो, ये एक से लेके नौ के बीच में ही इनकी वैल्यू लाई करेगी, तभी आपका जो प्लस होगा तो यहाँ पे ज़ीरो आएगा। मतलब इन्हीं के बीच में कोई ना कोई वैल्यू ऐसी लाई करेगी, चाहे वो टी की हो, और दोनों अलग अलग होगी। टी की अगर वन होती है तो ई की आपकी कितनी हो जाएगी, नौ होगी, तब दस हो जाएगा, तभी जीरो आएगा। तो इसमें देखते हैं कि आपका क्या कंडीशन बन सकता है। तो पहला होगा टी प्लस ई, इसका सम क्या आना चाहिए, दस आना चाहिए। तो अब उसमें टी और ई की वैल्यू कुछ भी हो सकता है, अगर ये एक हो ये नौ हो सकता है, ये दो हो तो ये आठ हो सकता है, रिवर्स भी हो सकता है, ये आठ हो ये दो हो, कुछ भी हो सकता है। मगर हमें एट लास्ट रिजल्ट क्या मिलेगा कि इन दोनों का सम कितना आना चाहिए, दस आना चाहिए, तभी यहाँ पे जीरो होगा यूनिट प्लेस पे और एक कैरी चला जाएगा। अगला क्या है हमारे पास, O प्लस एन प्लस एक कैरी जो इसका आएगा वो बराबर क्या होना चाहिए, दस, तभी यहाँ जीरो हो सकता है, क्योंकि सबकी वैल्यू जो है सिंगल डिजिट में ही लाई करेगी, ओ की एन की। तो कहीं ना कहीं इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं, O plus N equals to ten minus one, मतलब नाइन, ओ एन की वैल्यू जो होगी इक्वल टू नाइन होनी चाहिए। अगले वाले में बढ़ते हैं, सेम चीज़ है एन ओ, इसमें भी वही होगा, N O plus one ten होना चाहिए। अगला क्या है आपका टी, टी है, टी क्या है इसका आपका नौ हो रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब कि टी प्लस वन, क्योंकि इसका कैरी आएगा एन प्लस ओ का, तो यहाँ पर क्योंकि यहाँ जीरो आ रहा है तो फिर से यहाँ पे एक कैरी आएगा, तो एक कैरी इसमें टी में एक कैरी ऐड होगा तो आठ हो, क्या आना चाहिए, नौ आना चाहिए। तो इसका मतलब यहाँ से टी की वैल्यू एकदम पूरी तरह अच्छे से पता चल जाएगा टी की वैल्यू क्या होगी, आठ होगी, तभी आठ में एक ऐड करेंगे तो नौ आएगा, ठीक। तो टी की वैल्यू आठ होगी, देख लेते हैं ऑप्शन में कौन कौन सा है ऐसा। इसमें देखो एन ई टी लास्ट वाले आठ किसमें दिख रहा है, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा और ये भी नहीं होगा, ऑप्शन आपका डी सही होगा, ठीक है। इसी से बस इतने से ही पता चल गया, ऐसे क्वेश्चन इसी से होते हैं। तो आपका टी की वैल्यू पता चल गई कि आपका क्या होगा, आठ एक नौ होगा, तो ई की वैल्यू पता चल जाएगी। ई की वैल्यू कितनी हो जाएगी आपकी, यहाँ पे आठ हो गया इसका, तो इसका प्लस दो होगा तभी ये दस होगा, तो ई की वैल्यू दो हो गई, तो सिक्स और टू ये पता चल गया। यहाँ पे दो और आठ, एन का पता करना था तो एन आपका पता ही चल जाएगा यहाँ पे कि क्या रखने पे आपका एन आएगा। तो वैसे आपको ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं थी, बस आप यहाँ से पता चल जाता कि आपका टी की वैल्यू कितनी आ गई, आठ, और लास्ट में टी है तो किसमें मिल रहा है, इसमें मिल रहा है, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्योंकि मैक्सिमम क्वेश्चन जो है REASONING के आपके ऑप्शन से बहुत जल्दी से हो जाते हैं यूपीपीसीएस यूपीसीएस में। अगले क्वेश्चन में बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, एक निश्चित कूट भाषा में, ठीक है, पेरेंट्स को आर सी टी लिख लेते हैं इसे, P A R E N T S को कोड किया गया R C T G R C T G P V U, ठीक है। अगला क्या है आपका? Children, C H I L D R E N, children. तो बोला है पेरेंट्स को ये कोड किया जाता है, उसी कूट कूट भाषा में चिल्ड्रेन को कैसे लिखा जाएगा। तो देख लेते, पहले तो हम मैंने बताया था आपको प्लेस वैल्यू लिख लीजिए, सोलह एक अठारह पाँच चौदह बीस उन्नीस अठारह तीन बीस सात सोलह बाईस इक्कीस, ठीक। अब देख लेते हैं इसमें चल क्या रहा है इसके इनके इनके बीच में। पी से आर, सोलह से अठारह प्लस दो, एक से तीन प्लस दो, अठारह सौ बीस प्लस दो। वैसे ही आपको इसमें निकालना है कि सब में प्लस दो प्लस दो रहा है, इसका मतलब प्लस दो ही होगा। उन्नीस के बाद बीस इक्कीस देख लो प्लस दो, तो यहाँ पे भी प्लस टू कर लो, यहाँ से भी प्लस टू कर लो और देख लो सी पे प्लस दो करेंगे तो तीन प्लस दो पाँच ई और एन चौदह पे दो करेंगे तो पंद्रह सोलह, मतलब पी, पहला लेटर ई होना चाहिए, लास्ट लेटर क्या होना चाहिए, पी होना चाहिए। किसमें आ रहा है ऑप्शन चेक कर लेते हैं, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, ये ऑप्शन है, ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा बोला निम्नलिखित में से उस शब्द को चुनिए। इस क्वेश्चन में कुछ दिक्कत है, इस क्वेश्चन में मिस्टेक ये है, चलिए बता देते हैं करते ही समय। निम्नलिखित में से उस शब्द को चुनिए जो कि शब्द रिकमेंडेशन में प्रयुक्त अक्षरों से नहीं बन सकता। इसमें बोला है कौन सा नहीं बन सकता है। अब जैसे ये मेडिसिन है, एम ई डी, एम आ गया यहाँ से, ई आ गया, डी आ गया, आई आ गया, फिर सी है यहाँ से मिल जाएगा, फिर आई है। देखो इसमें डबल आई नहीं है, ठीक है, तो ये भी नहीं बन सकता है, ये भी आंसर हो जाएगा क्योंकि डबल आई नहीं है तो ये भी नहीं बन सकता। और उसके बाद आपका एक इसमें देख लेते हैं, M E D I A T, M E D I A T, उसके बाद से ई, यहाँ पे दो ई हैं तो मिल जाएंगे, तो ये तो बन जाएगा, तो ये आंसर नहीं होगा। अगला R E M I N D R को देखते हैं, चेक करते हैं। आर आपका क्या है इसमें मिल जा रहा है, ई है, फिर एम है, फिर आई है, फिर एन है, ये भी मिल जा रहा है, डी है और ई है, और सभी सिंगल एक बार ही है, ई को छोड़ के, तो ई डबल इसमें भी है, ये भी बन आपका बन जाएगा, तो वो पूछा नहीं बनेगा तो ये भी नहीं होगा आंसर। अब आते हैं कम्युनिकेट में, सी ओ डबल एम तक तो हो जाएगा। अब इसमें यू नहीं मिलेगा, देखो यहाँ पे यू है, यू नहीं मिलेगा तो ये भी नहीं बन सकता। तो आपके इसमें दो हो गए, ए और डी, तो इसमें हो सकता है मिसप्रिंट हो गया हो, तो इसलिए इस क्वेश्चन में जब भी ऐसा आएगा तो आपसे कोई एक ही ऐसा होगा, क्योंकि इसमें देखिए इसमें दो आई हो गए और दो आई इसमें है नहीं, तो ये बन नहीं सकता। और इसमें यू जो है लेटर ये कहीं इसमें है ही नहीं, तो ये भी नहीं बन सकता। तो इसके दो आंसर होंगे, इसमें मिसप्रिंट की वजह से ऐसा हुआ है जो यूकेपीसीएस में आया होगा, तो क्वेश्चन गलत भी हो सकता है ये। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 46 बोल रहा है एक अर्थपूर्ण शब्द जिसका प्रारंभ ए से है, शब्द कॉन्ट्रैक्ट के पहले, ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट के पहले, इसमें नंबरिंग कर लो 1 2 3, ठीक है, 4 5 6 7 8। कॉन्ट्रैक्ट के पहले मतलब पहला कौन सा होगा, सी, दूसरा 2 ओ होगा, और उसके बाद से चौथा, पहले दूसरे चौथे, चौथा क्या है आपका टी, और पांचवा क्या है आपका आर. इन सबको चूज करना है, और छठवें से भी, छठवां क्या है आपका ए, ठीक है। ये लेटर चूज कर लिए तो वो बोला है लेटर चूज करने के बाद दूसरा, पहला, दूसरा, चौथा, पांचवा और छठवां चूज करने के बाद इनसे एक मीनिंगफुल वर्ड बनाना है जिसकी शुरुआत किससे हो, ए से हो। वो कौन सा, ठीक है, ए से शुरुआत होना चाहिए, उसका मध्य अक्षर क्या होना चाहिए, तो ए से होना चाहिए, तो ए से कौन सा शुरुआत हो सकता है इसमें मीनिंगफुल वर्ड, एक्टर, ठीक। इसका मध्य लेटर पूछ रहा है तो क्या होगा मध्य लेटर, मध्य में कौन आएगा, टी आएगा। तो इसमें क्या हो जाएगा आंसर आपका, बी हो जाएगा आंसर। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 47। इसमें बोला यदि कॉन्स्टिट्यूशन को किसी सांकेतिक भाषा में, ठीक है, लिख लेते हैं C O N S T I T U T I O N constitution को किसी सांकेतिक भाषा में D N O R U H U R U H U T U H P M लिखा जाता है, तो उसी कोड भाषा में आपको बताना है, तो उसी सांकेतिक भाषा में distribution T R I B U T I O N distribution को क्या लिखा जाएगा। तो बस पहला काम आप इसकी प्लेस वैल्यू कर ले, 3 15 14 19 20 9 20 21 20 9 15 14, और यहाँ पे क्या हो जाएगा 4 14 15 18 21 8 21 20 21 8 16 और 13, ठीक है। ये प्लेस वैल्यू हो गई। इसमें देख लेते हैं क्या चल रहा है। सी से डी कितने का प्लस हुआ, एक प्लस हुआ। 15 से 14 माइनस एक हुआ। उसके बाद से एन से चौदह से पंद्रह प्लस वन हुआ, एस से अट्ठारह माइनस वन हुआ, बीस से इक्कीस प्लस वन हुआ और नौ से आठ माइनस वन हुआ। तो मतलब यहाँ से इतना तक समझ में आ गया होगा कि एक प्लस चल रहा है, एक माइनस चल रहा है, प्लस चल रहा है, माइनस चल रहा है। तो बस यहाँ से हमें भी एक करना है, यहाँ पे प्लस चलेगा, यहाँ पे minus, plus, minus, plus, minus, plus, minus, plus, minus, plus, minus. तो अब यहाँ से प्लस करेंगे एक, तो डी के बाद क्या आना चाहिए, ई, और यहाँ पे लास्ट वाला हमारा क्या होना चाहिए, माइनस चलेगा, तो एन के बाद एक माइनस चाहोगे तो क्या आना चाहिए, एम। तो ले देख लो पहला ई होना चाहिए, लास्ट में एम होना चाहिए। ऐसे तो सब मिलेंगे क्या, नहीं, देखिए ये कैंसिल हो जाएगा, तीन ऑप्शन मिल गए। चलिए तो फिर देख लेते हैं सेकंड वाले को कहाँ कहाँ तक कॉमन। देखो ई एच कॉमन है, टी कॉमन है, एस कॉमन है, इन दोनों में कौन कौन सा कहाँ तक कॉमन है, ई एच टी एस तक, ई एच टी एस तक यहाँ भी है और ई एच टी एस तक यहाँ भी है। तो एक दो तीन चार, पांचवें लेटर से देखते हैं कौन सा होगा। पांचवा लेटर एक दो तीन चार पाँच, पांचवें पे प्लस होगा, अट्ठारह प्लस एक उन्नीस, उन्नीस मतलब एस आना चाहिए, तो एस आना चाहिए तो इसमें भी आ रहा है और इसमें भी आ रहा है और इसमें नहीं आ रहा, तो यह खत्म हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, ठीक। उसके बाद से यहाँ भी सेम हो रहा है, चलो इन सब में, उसके बाद यहाँ भी सेम आ रहा है, यहाँ भी सेम आ रहा है, यहाँ भी सेम आ रहा है, यू तक यहाँ सेम है। उसके बाद से बदल रहा है, लास्ट से तीसरा लेटर एक दो तीन, लास्ट से तीसरा लेटर क्या होगा, माइनस होगा, तो आई से माइनस होगा तो क्या होगा, नौ पे होता है तो आठ, मतलब क्या होना चाहिए, एच होना चाहिए। तो यहाँ पे जे है, इसका मतलब ये ऑप्शन नहीं होगा, ये होगा। ये है क्लोजेस्ट वाला, जो मैं आपसे बोल रहा था कि आपके ऐसे ऑप्शन दे देगा कि आपको पूरा करने की जरूरत पड़ेगी, तो इस वाले केस में आपको पूरा करना पड़ेगा। तभी भी मैंने बहुत शॉर्ट में कर दिया कि आपको क्या करना था कि सब में पहले देख लो प्लस माइनस सिर्फ एक हो रहा था, बाकी तो बढ़ नहीं रहा था, plus one minus one plus one minus one हो रहा था, तो उस हिसाब से आसानी से हो गया कि हमारा ऑप्शन बी जो होगा वो सही होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, <coughs> एक कूट भाषा में यदि फ्रेंड को F R I E N D friend को H U M J T K लिखा जाता है तो भोपाल, भोपाल को क्या लिखा जाएगा, किस रूप में लिखा जाएगा, ठीक है। देख लेते हैं क्या चल रहा है। पहला काम प्लेस वैल्यू देख लो, प्लेस वैल्यू इसकी एफ की कितनी है, सिक्स है, अट्ठारह है, नौ है, पाँच है, चौदह है, ये चार है, ये आठ, इक्कीस, तेरह, दस, बीस और ग्यारह, छः से आठ, ठीक है, कितने का अंतर है, प्लस दो का।
छः दो आठ, अट्ठारह से इक्कीस, उन्नीस बीस इक्कीस प्लस तीन का। उसके बाद आई से तेरह, नौ चार तेरह प्लस चार, यहाँ से प्लस पाँच, यहाँ से प्लस छः प्लस सात। वैसे ही इससे पूछ रहा है कि क्या होगा आपका, तो plus one plus two plus three plus four plus five plus six plus seven. तो प्लस दो ऐड करेंगे तो बी में दो ऐड करोगे तो दो दो चार डी पे आ जाओगे, और बारह में सात ऐड करोगे तो कहाँ पहुँच जाओगे, उन्नीस पे। तो उन्नीस पे क्या आता है, तुरंत आना चाहिए एस, तो डी और एस किस ऑप्शन में है, देखो इसमें तो है नहीं, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, तो आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा। ठीक, तो ये हो गया फोर्टी एट। फोर्टी नाइन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन, ये भी आसान सा क्वेश्चन है और अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन आसान है मगर अगर क्लिक किया तो आसान है, नहीं क्लिक करेगा तो आसान नहीं है। ये भी है REASONING के साथ एक चीज़ होती है, अगर क्लिक कर गया तब तो वो कोई भी टाइम नहीं लगेगा, अगर क्लिक नहीं किया तो आपका वो उसमें पूरा टाइम वेस्ट कर दोगे तब तक नहीं हो पाएगा। चलिए देखते हैं इसमें, इसमें बोल रहा है कि देखो एक ट्रायंगल है, ठीक, और एक हेक्सागन है, इसकी साइड तीन होती है, इसमें छः होती है, तो अगर इन दोनों का ऐड कर दें तो कितना हो जाएगा, नौ, सेम चीज़। फिर ट्रायंगल के अंदर कितने ट्रायंगल बना है, एक ट्रायंगल बना है, तो ट्रायंगल के अंदर तीन ट्रायंगल बने हुए हैं, ठीक है, ट्रायंगल के अंदर तीन ट्रायंगल बने हुए हैं, एक दो और तीन, तो ट्रायंगल में तीन साइड, इसका अगर क्यूब कर दो तो क्या होगा, तीन का क्यूब थ्री, थ्री जा नाइन, थ्री की सत्ताईस, ट्वेंटी सेवन होगा, तो वो सेवन हो गया। अगला है एक स्क्वायर है, साइड कितनी होती है, चार, इसके अंदर क्या है भैया, एक ट्रायंगल पड़ा हुआ है, तो ट्रायंगल है इसका मतलब अंदर है वो, तो थ्री की पावर क्या होगा, जो इसकी साइड है रेक्टेंगल की फोर, तो ये क्या हो जाएगा इक्यासी। ठीक है, उसी हिसाब से आपको बताना है कि ये ट्रायंगल के अंदर क्या है आपका, ट्रायंगल पड़ा हुआ है, ठीक है, ठीक है, ट्रायंगल के अंदर ट्रायंगल पड़ा हुआ है, कितने, तीन ट्रायंगल है, और साथ ही में क्या है, रेक्टेंगल के अंदर चाहे स्क्वायर कर लो चाहे रेक्टेंगल कर लो, स्क्वायर के अंदर एक स्क्वायर पड़ा हुआ है, तो इसे हम क्या लिख सकते हैं, थ्री का थ्री का क्यूब लिखेंगे और इसे प्लस में, क्योंकि जब दोनों अलग अलग होते हैं तो प्लस होगा, और इसका क्या लगेगा, स्क्वायर, चार का स्क्वायर, तो थ्री का स्क्वायर कितना होगा, चार का चार होगा, स्क्वायर मतलब फोर, फोर की पावर इसका भी फोर होगा, तो थ्री का स्क्वायर कितना होगा, क्यूब कितना होगा सत्ताईस, और चार का क्यूब कितना होगा दो सौ, चार का आपका चार बार दो सौ छप्पन, चौंसठ चौको दो सौ छप्पन, तो दो सौ छप्पन प्लस सत्ताईस ऐड करोगे तो कितना हो जाएगा सात छः तेरह मतलब दो सौ तिरासी आपका हो जाएगा। देखो आंसर में कौन सा आया है, दो सौ तिरासी, ऑप्शन ए सही होगा। कुछ नहीं करना है आपको, इसका तीन दिया है, इसका छः तो नौ हो गया, इसमें तीन ट्रेंगल है तो तीन का तीन पावर कर दिए सत्ताईस, इसमें अंदर ट्रेंगल था तो तीन पे पावर चार चढ़ जाएगा स्क्वायर वाला तो इक्यासी, और यहाँ पे तीन पे तीन मतलब तीन ट्रेंगल है तो तीन तीन साइड के हैं तो इसका पावर तीन चढ़ जाएगा। इसमें जो है इसमें एक ही ट्रेंगल है तीन, उस पर तीन पावर चढ़ेगा। यहाँ देखिए एक ही ट्रेंगल है अंदर और यहाँ पे भी ये एक ही ट्रेंगल था, तभी तीन की पावर तीन चढ़ेगा। ये तीन हो जाएगा इसका साइड और इस पर तीन पावर चढ़ा, ठीक इस साइड वाले का। तो यहाँ भी जो है आपका एक ट्रेंगल है, उसके ऊपर एक ट्रेंगल है, ठीक है, मुझे तीन दिख रहा था, नहीं सिंगल है, एक सिंगल ट्रेंगल है और उसके ऊपर एक ट्रेंगल है, तो इसका मतलब इसका साइड तीन और इसके ऊपर इसका पावर तीन, ठीक, यही तीन की पावर तीन हो गया और ये चार की पावर चार हो गया। इनको करेंगे तो टू एट्टी थ्री आ जाएगा, ये हमारा आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, एम पी पी सी एस का क्वेश्चन था ये। अगला क्वेश्चन भी आपका एम पी पी सी एस से ही है। इसमें बोला किसी कूट भाषा में अगर, ठीक है, किसी कूट भाषा में टीनी को, किसको, टी आई एन वाई को आर जी एल डब्ल्यू लिख दिया जाए, ठीक है, तो टी किस पे होता है, ट्वेंटी पे, ये नौ पे, ये चौदह पे, और ये आपका वाई जेड ये पच्चीस पे, ये अट्ठारह, ये सात, और एल कितने पे होता है, बारह, ये तेईस। और किसका पूछ रहा है आपका, जेब्रा का पूछ रहा है, तो जेब्रा का आपको बताना है जेड ई बी आर ए। यहाँ से देख लिया क्या चल रहा है, माइनस हो रहा है, यहाँ माइनस दो, ये नौ है, सात माइनस दो, ये माइनस दो, ये माइनस दो, सब में माइनस दो रहा, बस माइनस दो कर दो, जेड से माइनस दो करोगे तो कहाँ पहुँच जाओगे, एक्स पे, और ए से माइनस दो करोगे तो कहाँ पहुँच जाओगे, वाई पे। तो देख लो एक्स और वाई कहाँ आएगा, एक्स और वाई इसमें आ रहा है, इसमें आ रहा है, ये तो नहीं होगा, ये नहीं होगा। अगला देख लेते हैं, ई से माइनस दो करोगे तो सी पे पहुंच जाओगे, तो सी किसमें है, ठीक, इन दोनों में आ रहा था तो सी इसमें नहीं है तो ये नहीं होगा, आपका ऑप्शन बी सही हो जाएगा। ठीक है, पाँच से तीन दो माइनस कर दोगे तो तीन पे आ जाओगे, तो सी एक्स सी और लास्ट में वाई होना चाहिए, तो हमारा बी ऑप्शन में आ रहा है, बाकी नहीं आ रहा है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर इक्यावन है। इसमें बोल रहा है आपसे, यह भी M P P C S pre का क्वेश्चन है दो हज़ार अट्ठारह का, बोल रहा है तीस बावन अट्ठाईस बाईस, इसे आपको करना है। ठीक है, ये कैसे इसका कोड किया गया, अगर लैंप लिखा तो ये तीस कैसे हो गया, तीस बावन अट्ठाईस बाईस, आपको सोचना पड़ेगा। ठीक है, तो एक बारह है, ठीक, बारह किस पे पड़ता है आपका, जो एल जो है बारह पे पड़ता है, ए जो है आपका कितने पे पड़ता है, एक पे पड़ता है, एम तेरह पे पड़ता है, तो ये तीस बावन अट्ठाईस कैसे हो गया? तो आपको ये देखना है कि टोटल लेटर इसमें इसमें कॉन्सेप्ट ये लिखा है, ये थर्टी कैसे आया कि एल आपका बारह पे है, ठीक है, तो इसका अपोजिट वाला, अपोजिट का सम कितने होता है, सत्ताईस होता है सब में, तो सत्ताईस में से बारह माइनस कर दें कितना बचेगा, पंद्रह, पंद्रह का डबल कितना हो जाएगा, तीस। मतलब जो इसका अपोजिट पेयर होगा, एल का अपोजिट पेयर क्या होगा, या ऐसे भी सोच सकते हो कि एल का अपोजिट है, ये बारह पे है तो इसका सत्ताईस होना चाहिए, तो अपोजिट पे ओ होना होगा, यहाँ पे ओ होगा, इसका अपोजिट क्या होता है, ओ होता है, ओ होता है पंद्रह पे, तो पंद्रह का डबल किया जाए तो तीस हो जाएगा वो। चलो ऐसे इसका ए के साथ देख लेते हैं, ए का अपोजिट क्या होता है, जेड होता है, जेड होता है छब्बीस पे, छब्बीस का डबल किया जाए तो बावन, सेम बैठ गया वही, मतलब सभी के अपोजिट लेटर का डबल कर दिया गया है। तो बस हमें भी क्या करना है, अगला क्या हमारा टी ओ वाई, टी का अपोजिट क्या होता है सात, जी होगा, तो जी का डबल तो सात दूनी चौदह, ठीक, और ओ, ओ का डबल अपोजिट क्या हो जाएगा एल, पंद्रह पर बारह, बारह का डबल क्या हो जाएगा चौबीस, ठीक, और वाई का अपोजिट चौ, वाई कितने पे होता है पच्चीस, ठीक है, तो पच्चीस और दो सत्ताईस, मतलब बी, बी का मतलब चार, डबल उसका हो जाएगा चार, तो चौदह चौबीस चार कहाँ पे है, ऑप्शन ए में है, चौदह चौबीस चार, ऑप्शन ए हमारा सही होगा। क्वेश्चन नंबर 52 पे आते हैं, ये भी एमपीपीसीएस का आपका क्वेश्चन है, इसे करते हैं, इसे बोले एक विशेष संकेत भाषा में डीएएम को, ठीक, डीएएम को डब्ल्यू जे एन लिखा जाता है, तो डी की पहले लिख लेते हैं इसका प्लेस वैल्यू चार एक और तेरह, और इसका तेईस छब्बीस और चौदह। तो टेबल को कैसे लिखा जाएगा पूछ रहा है, T A B L E table, और इसकी प्लेस वैल्यू बीस एक दो बारह और पाँच। उसके बाद से इसको देख लेते हैं कि क्या लिखा जाएगा। डी ए एम को लिखा जा रहा है, कौन सा क्वेश्चन है आपका, ये fifty one, fifty two number question है, ठीक। तो इसमें आपको ये देखना है कि ये डी है, ठीक है, डी को क्या लिखा गया डब्ल्यू, ए को क्या लिखा गया जेड, एम को क्या लिखा गया एन। बस तुरंत आपके दिमाग में क्लिक किया जाना चाहिए कि तेईस चार सत्ताईस हो गया, छब्बीस एक सत्ताईस हो गया, तेरह और चौदह सत्ताईस हो गया, मतलब सब अपोजिट पेयर लिखा हुआ है। तो बस अपोजिट पेयर लिखना है, टी का अपोजिट क्या होगा सत्ताईस होना चाहिए, अपोजिट पेयर का सम सत्ताईस होता है। तो इसमें सात ऐड करोगे तो भी सत्ताईस होगा, तो सात पे क्या होता है जी, इसमें छब्बीस ऐड करोगे तो जेड, इसमें आपका वाई ऐड करोगे तभी पच्चीस दो सत्ताईस होगा, और इसमें बारह और पंद्रह ओ ऐड करोगे और बाईस पाँच सत्ताईस तो वी और जी जेड वाई ओ वी कौन सा है? ऑप्शन ए सही है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 53। क्वेश्चन नंबर 53 बोल रहा है एक व्यक्ति अपने मित्र को उसकी नई खरीदी हुई कार का रजिस्ट्रेशन नंबर पूछा। सीधा उत्तर देने के बजाय उसने एक प्रकार से उत्तर दिया। रजिस्ट्रेशन नंबर में चार अक्षर और क्या है, छह अंक हैं। चार अक्षर हैं और छह अंक हैं। पहले दो अक्षर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट और अंतिम तीन अक्षर एक लेखन उपकरण को दर्शाते हैं। ठीक, अभी आ, सभी अंकों का योग करने पर 20 आता है और पहले दो अंकों का योग तीन है। रजिस्ट्रेशन नंबर क्या है? पहले दो अंकों का योग क्या है आपका? तीन है, तो उसमें देख लेते हैं इसका दो और तीन। पहले में बोला है कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट आता है, ये भी हो गया। उसके बाद से अंतिम के तीन अक्षर एक लेखन उपकरण को दर्शाते हैं, दर्शा रहे हैं, इसलिए ये वाला जो ऑप्शन बाकी इसमें कहीं नहीं है, ई एन नहीं आ रहा है, इसमें इसमें आ रहा है। मगर इसमें एक और कंडीशन दिया है कि आपके जितने भी वर्ड होंगे, जितने भी अंकों का योग होगा वो कितना होना चाहिए, बीस होना चाहिए। तो इसमें बीस नहीं हो रहा है, इसमें नहीं आपका हो रहा है तो इसमें ई एन नहीं आ रहा है। बाकी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ये दो अक्षर दिखा रहे हैं और पहले जो दो दो अक्षर हैं उनका जो सम योग होना चाहिए वो कितना बोला है, तीन होना चाहिए, तो यहाँ भी तीन हो रहा है। और ये टोटल का पूरा का योग कितना होना चाहिए, अंकों का बीस होना चाहिए, तो इसमें भी हो रहा है और पेन को भी दर्शा रहा है। तो सबसे सटीक आपका ऑप्शन जो होगा डी होगा। इसमें बोल रहा है P A L P A L E को कोड किया गया है सेवन एट सिक्स फाइव में, अर्थ को कोड किया गया है E A R T H five eight four three two में। ठीक है, अब पूछ रहा है आपसे अलर्ट का कोड क्या होगा, अलर्ट का कोड क्या होगा। अब देख लेते हैं क्या ये अलर्ट जो बना है क्या इन्हीं लेटरों से बना है? हाँ बना है, ए यहाँ है, एल यहाँ है, ई यहाँ है, आर है और टी है, सब कुछ इसी से यूज हुआ है। तो बस यहाँ से कोड कर दो। ए का लेटर क्या होगा, आठ होगा, एल का क्या होगा, छः होगा और टी का क्या होगा आपका, तीन होगा। तो एट सिक्स लास्ट में थ्री देख लो, एट सिक्स लास्ट में थ्री इसमें भी है, एट सिक्स लास्ट में थ्री इसमें भी है, एट सिक्स इसमें भी है, एक यही नहीं है। अभी तीन ऑप्शन मिल रहे हैं, अगला देख लेते हैं। ई का क्या हो जाएगा, पाँच, eight six five, eight six five चलते हैं, एट सिक्स सेवन है इसमें, ये नहीं होगा, एट सिक्स फाइव ये भी नहीं होगा, तो हमारा ऑप्शन कौन सा होगा, ये सही होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव। ठीक है, पचपन नंबर क्वेश्चन पे किसी कोडिंग प्रणाली में यह किसी कोडिंग प्रणाली में गोदरेज को गोदरेज को क्या लिखा जाता है? के F S E P H, मतलब जी को के से कोड किया और पूछ क्या रहा आपको? रेड। रेड का कोड क्या होगा? इसमें आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना है कि ये कोड कैसे किया गया है। क्या जी से के जाएंगे तो सात चार ग्यारह, ठीक है, ओ से एफ जाएंगे तो क्या होगा, ये पंद्रह से काफ़ी गैप हो गया, वो भी माइनस में। फिर डी से एस जाएंगे, ये भी एक सट क्या होगा, ये चार होगा, ये उन्नीस हो गया। तो ये कोई एक सिमेट्रिक नहीं मिल रहा है, तो सिमेट्रिक कैसे मिलेगा उसे देख लेते हैं। सिमेट्री देखो, अगर ये फ्रंट से नहीं मिल रहा है तो बैक से आएंगे इसमें, कि हो सकता है बैक पोर्शन से कुछ सिमेट्री मिल जाए इसमें। जैसे जे है, जे से के, जे से के कितने का अंतर है, दस के बाद यहाँ नंबरिंग तो कर ही लो सब में, सात पंद्रह चार अट्ठारह पाँच और दस। के कितने पता है, ग्यारह पे छः उन्नीस पाँच सोलह और आठ, तो ये हो गया प्लस वन। और ई एफ कितने का अंतर है, यहाँ पाँच है, ये छः, प्लस वन का। तो लास्ट वाले से देखो कहीं ना कहीं सिमेट्री मिल गया। अट्ठारह से उन्नीस प्लस वन का, डी से पाँच, चार से पाँच प्लस वन, प्लस वन, फिर प्लस वन। तो मैं इसका कहने का मतलब है कि कहीं ना कहीं इसमें सिमेट्री मिल गई है। तो हम लास्ट से आएंगे, इसमें प्लस वन करेंगे तो डी के बाद ई आएगा, ई में प्लस वन करेंगे तो एफ आएगा, आर में प्लस वन करेंगे तो एस आएगा। तो ई एफ एस इसका कोड होगा, E F S option D सही होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, इसे रफ कर लेते हैं। क्वेश्चन पढ़िए, यदि किसी कोडिंग प्रणाली में 157 का अर्थ होता है पेरेंट्स लव किड्स, ठीक है, उसी तरह है 619 का अर्थ होता है लव बर्ड्स नाइस, उसके बाद 952 का अर्थ होता है पेरेंट्स लाइक बर्ड्स। तो इसी भाषा में आपको नाइस का अर्थ बताना है, तो देख लेते हैं। जैसे यहाँ पे 157 है और इस वाले में क्या है आपका 619 है, तो इसमें कॉमन क्या है आपका 1, एक जो है कॉमन है दोनों में, दोनों स्टेटमेंट में, तो एक इसमें भी आपका कॉमन होना चाहिए जो इसके अर्थ हैं, जो इसकी मीनिंग दिया हुआ parents love kids love birds nice, तो इसमें भी क्या कॉमन मिल गया आपको, लव मिल गया कॉमन। तो एक का कोड बता सकते हो क्या होगा, लव होगा। अगला 619 और 952 में देख लेते हैं क्या कॉमन है, 9 कॉमन है दूसरे और तीसरे स्टेटमेंट में, तो इसके जो मीनिंग है उसमें भी कुछ ना कुछ कॉमन होगा। तो लव बर्ड्स नाइस है, पेरेंट्स लाइक बर्ड्स है, तो क्या कॉमन मिला आपको, बर्ड मिला, तो बर्ड किसका हो जाएगा, 9 का हो जाएगा।
बर्ड्स पूछा क्या था आपका, नाइस का पूछा था, तो नाइस किस वाले स्टेटमेंट में, लव का भी मिल गया, बर्ड्स का भी मिल गया, तो नाइस का कोड क्या होगा, सिक्स होगा, N I C E, nice का कोड क्या होगा, सिक्स होगा, तो ऑप्शन आपका बी सही होगा। तो ये होते हैं आपके कॉमन CODING DECODING, मतलब आप पहले कॉमन निकाल लो, उसमें से आपके एक एक कॉमन निकालते जाओगे, सबका कोड पता चलता जाएगा, लास्ट में जिसका पूछा अपने आप निकल आएगा। तो आपके ये क्वेश्चन हो गए जो आपके पूरा प्रीवियस ईयर किसी इसना लोक सेवा आयोग में पूछे गए, चाहे वो किसी भी स्टेट का हो, चाहे वो आपका एम पी पी सी एस हो, यू के पी सी एस हो, ठीक है, छत्तीसगढ़ पी सी एस हो, किसी भी पी सी एस के और यू पी पी सी एस है, खासकर यूपीएससी का भी क्वेश्चन मैंने आपको सभी करा दिया CODING DECODING के। अगले चैप्टर में हम मिलेंगे आपके साथ, जिसमें मैं आपको डिस्टेंस डायरेक्शन के इसी टाइप से, चाहे वो एम पी पी सी एस का, यूपीएससी का, यूके पीसीएस, यूपीपीसीएस के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कराऊंगा, क्योंकि आपके जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे कहीं ना कहीं इसी तर्ज पे पूछे जाएंगे। आपको इसी पे ही प्रैक्टिस करना, लास्ट टाइम में आपको कुछ पढ़ना नहीं है, आपको सिर्फ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ही प्रैक्टिस कर डालो, तो REASONING और मैथ में आपको मैक्सिमम और कुछ करने का नहीं है, पूरा का पूरा फुल मार्क्स लेके आओगे। जो मैंने आपको शुरुआत में चैप्टर बताया कि coding decoding, distance direction, blood relation, syllogism और सीरीज, इसी से पूरी REASONING आपकी कवर कर दी जाएगी, ठीक है। तो ये आपके पूरा का पूरा REASONING का सेशन रहा। अगले चैप्टर पे हम फिर मिलेंगे, मिलते हैं, धन्यवाद।